तो बच्चों मोशन इन वन डायमेंशन में हमने जो कर लिया वो बेसिक जो नॉलेज थी वो पॉइंट ऑब्जेक्ट कब किस ऑब्जेक्ट को बोल सकते हैं, है ना, और डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, displacement time graph, distance time graph, इनका स्लोप हमें क्या देगा, कब स्लोप पॉजिटिव होगा, कब स्लोप नेगेटिव होगा, ये सारी चीज़ें हम कर चुके हैं। स्पीड और Velocity के बीच में डिफरेंस तक पहुंच गए थे लास्ट टाइम? कहाँ तक किया बेटा? स्पीड और Velocity के बीच में डिफरेंस तक पहुंचे। चलो हम वहां तक खोल लेते हैं जी। और इसका मतलब है कि आज हम डिफरेंट टाइप के जो प्रॉब्लम अवेलेबल होंगी इस चैप्टर में, आज हम उन पे जाएंगे। पर कुछ एक तुम्हारे स्कूल के लिए डेरिवेशंस है वो करवाऊंगा, और उसके बाद जो प्रॉब्लम सॉल्व करने की टेक्निक्स हैं वो करेंगे। तो क्या हम यहाँ तक पहुँचे थे? ये कर लिया, और क्या ये भी कर लिया? बहुत बढ़िया जी। Slope of speed time graph वगैरह ये नहीं किया अभी है? चलो हम पूरा ये वाला रिवाइज कर लेते हैं, ये वाला रिवाइज कर लेते हैं, यहाँ से शुरुआत करते हैं। ये हमने यहाँ तक किया था, और यहाँ तक आप लोगों ने क्या किया? स्पीड डिस्टेंस अपॉन टाइम, यही होती है जी। डिस्टेंस क्या है बेटा? स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है। अगर डिस्टेंस स्केलर है तो स्पीड वेक्टर कैसे हो सकती है? स्पीड भी तो स्केलर ही हुई ना, तो स्पीड भी स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है। Speed is a scalar physical quantity जिसके पास मैग्नीट्यूड तो होगा पर डायरेक्शन नहीं होगी। उसके बाद स्पीड कैन इंक्रीज और डिक्रीज विद टाइम। अब डिस्टेंस के साथ यहाँ इसने थोड़ा टर्न ले लिया। डिस्टेंस क्या था? Distance always increase with time, वो कभी डिक्रीज नहीं कर सकता, लेकिन स्पीड कैन इंक्रीज और decrease with time. Speed can increase और डिक्रीज विद टाइम, लेकिन नेगेटिव अभी भी नहीं हो सकती वो। क्यों? अरे डिस्टेंस नेगेटिव नहीं होता भाई। अगर डिस्टेंस नेगेटिव नहीं होता तो स्पीड नेगेटिव कैसे हो जाएगी? मतलब ये हुआ कि जब हम स्पीड टाइम ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो एग्जैक्टली ग्राफ में हमें पता नहीं चलेगा बॉडी किधर को गई, क्यों गई, कैसे गई। मैग्नीट्यूड का तो अच्छे से आइडिया हो जाएगा, डायरेक्शन के बारे में साइलेंट रहेगा, रहना भी चाहिए। स्केलर फिजिकल क्वांटिटी है, इसके बाद डायरेक्शन होती ही नहीं है। लेकिन अगर Velocity टाइम ग्राफ होगा वो तो डायरेक्शन के बारे में सब कुछ बकेगा बेटा। तो इसीलिए Velocity is a vector physical quantity, क्यों? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम के बराबर होती है। Velocity can increase और डिक्रीज विद टाइम, और नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है।
और Velocity टाइम ग्राफ जब हम ड्रॉ करेंगे तो बॉडी की डायरेक्शन के बारे में वो अच्छे से आपको इन्फॉर्म करेगा। मतलब Velocity टाइम ग्राफ बहुत कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने में हमारी हेल्प कर सकता है और करेगा डायरेक्शन के विद डायरेक्शन के बारे में। मान लो कि हमारे पास कोई बॉडी है जो हमने अपवर्ड डायरेक्शन में फेंक की बेटा, लास्ट टाइम हमने डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ किया था इसका। अपवर्ड डायरेक्शन में जब बॉडी को फेंकोगे तो Velocity का मैग्नीट्यूड कम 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 होता जाएगा, हाईएस्ट पॉइंट पे जीरो, और उसके बाद रुकने के बाद बॉडी डायरेक्शन चेंज करेगी, नेगेटिव Velocity डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वही तो हो रहा है। तो पहले Velocity पॉजिटिव, उसका मैग्नीट्यूड कम होता जा रहा है, देखो कम होता जा रहा है तो हाईएस्ट पॉइंट पे जीरो, उसके बाद बॉडी मुड़ी और डाउनवर्ड डायरेक्शन में चली, Velocity नेगेटिव, Velocity नेगेटिव। लेकिन अब इसी बॉडी का जो अपवर्ड डायरेक्शन में आपने फेंकी, और सबने फेंकी होती है, बॉल फेंकी होती है, पत्थर फेंके होते हैं, तो कोई नई चीज तो है नहीं, हम तो सिर्फ ग्राफ बोल रहे हैं कि ग्राफ कैसा बनेगा। Velocity टाइम ग्राफ जो बॉडी अपवर्ड डायरेक्शन में आपने फेंकी उसका ऐसा बनेगा। लेकिन कोई बोले यार नहीं नहीं स्पीड टाइम ग्राफ ड्रॉ करो भाई, स्पीड तो नेगेटिव में जा नहीं सकती यार। तो अगर स्पीड टाइम ग्राफ को इसी बॉडी का आपको ड्रॉ करने को बोलता है, ये रहा, स्पीड कम होती गई कम होती गई और फाइनली जीरो हाईएस्ट पॉइंट पे। लेकिन जब बॉडी मुड़ी तो डायरेक्शन के बारे में अभी, अभी भी वो साइलेंट है, स्पीड का मैग्नीट्यूड फिर बढ़ना शुरू हो गया, ऐसे ही तो होता है। तो मैग्नीट्यूड के बारे में परफेक्टली इंफॉर्मेशन देती है मैग्नीट्यूड का क्या हो रहा है, डायरेक्शन के बारे में ये ग्राफ साइलेंट है। तो यहाँ से मैग्नीट्यूड बढ़ना शुरू हो गया, नीचे नहीं जा सकता है ग्राफ, क्यों? स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती। तो यहाँ से जीरो पे आया और उसके बाद फिर मैग्नीट्यूड बढ़ना हो गया शुरू हो गया। जब तुम्हारे हाथ में बॉडी आई तो अच्छा खासा मैग्नीट्यूड था, जितना था ऊपर जो जिस Velocity से फेंकी थी शायद उसके बराबर ही हो। तो स्पीड टाइम ग्राफ ऐसा हो गया, लेकिन Velocity टाइम ग्राफ हमारा नेगेटिव में भी जा सकता है। ये हमने लास्ट टाइम भी किया, किया ना। चलो मैं आगे अब थोड़ा और देखते हैं स्पीड टाइम ग्राफ के बारे में। Slope of speed time graph आपको क्या देगा? Acceleration का मैग्नीट्यूड देगा, डायरेक्शन के बारे में तो बता ही सकता है। तो Acceleration के मैग्नीट्यूड के बारे में अच्छे से इंफॉर्मेशन दे देगा, लेकिन डायरेक्शन स्पीड के पास अपने पास नहीं होती, तो Acceleration के बारे में क्या बताएगा? Area under speed time graph क्या देगा बेटा? डिस्टेंस ट्रेवल्ड। तो स्पीड टाइम ग्राफ के अंदर जो भी एरिया होगा, हाफ बेस इनटू हाइट जैसे ट्रायंगल बनी है, वो आपको क्या देगा? Distance travelled by the body देगा। Slope of Velocity time graph आपको क्या देगा? Acceleration देगा विद परफेक्ट डायरेक्शन के साथ, इंफॉर्मेशन के साथ। और एरिया क्या देगा बेटा? एरिया क्या बना? ये Velocity और ये टाइम। एस क्या होता है? V into T. तो बेटा इसके अंदर जो एरिया we into T की इंफॉर्मेशन तो देगा, एस की मतलब डिस्प्लेसमेंट की इंफॉर्मेशन देगा। तो area under Velocity time graph ये नोट करना विद प्रॉपर अल्जेब्रिक साइन, मतलब कोई अगर एरिया पॉजिटिव है तो पॉजिटिव, कोई नेगेटिव है तो negative. With proper algebraic sign gives displacement of the body. यहां तक नोट कर लें, फिर मैं इस ग्राफ पे जाता हूं और इस ग्राफ से आपको बताता हूं कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट कैसे कैलकुलेट करनी है। हाँ
मतलब जो Velocity का
Velocity के मैग्नीट्यूड को ही हम स्पीड बोलते हैं। Velocity का मैग्नीट्यूड अगर होगा, इसको बेटा मार थप्पड़, हाँ तेरे को बोली भाई, इसको बोली भाई थप्पड़ मार इसको। <laughs> नहीं बेटा ऐसे घबराते नहीं। <laughs> थोड़ा फ़र्क आप लोगों में पड़ने लगा, ये फ़र्क जारी रखिए, और वो है कि पूछते रहिए। चीज़ें आसान नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है, ऐसा नहीं कि तुम्हारे लिए। इंडिया में जितने भी प्लस वन के बच्चे इस टाइम हैं सब परेशान हैं, सब खजल हैं, क्योंकि लॉकडाउन वाले इंसान हो तुम लोग, स्पेशल टाइप के हैं <laughs> जिनकी, जिनकी आदतें बहुत मतलब बहुत शानदार हैं, घर में बैठ के बिस्तरे पड़ने की आदतें पड़ी हुई हैं, तो वो मिटानी आहिस्ता आहिस्ता जाएंगे। और साथ में प्रेशर एकदम से जो बढ़ा, स्कूल का, स्कूल वालों को स्कूल का भी है, या सिप वालों को सिप का भी है, और बाकी भी है, संभाल लोगे तुम लोग, कर लोगे, लेकिन पूछते रहो। ऐसे नहीं चलेगा कि तुम यहाँ से आए और क्लास में शक्ल दिखाई और दौड़ लिए, असाइनमेंट वो नहीं करनी, फिर आगे एग्ज़ाम में जो मार्क्स आ रहे हैं वो कम आ रहे हैं। वो उसका रीज़न है कि आप लोग टाइम सफिशेंट नहीं लगा रहे हो, पूछ नहीं रहे हो, पूछने की आदत डालो। तो थोड़ा मेरे ख्याल पढ़ने लगी है, और जिनको नहीं पढ़ी है वो अब डालें जितना जल्दी हो सके। मान लो कि ये आपके पास एक ग्राफ है बेटा, यहाँ तक पहुंच गए, यहाँ तक कर लिया। मान लो ये आपके पास ग्राफ है, कैसा है? Velocity time graph. क्या बोला गया? Velocity टाइम ग्राफ का एरिया, स्लोप आपको क्या देगा? चलो Velocity टाइम ग्राफ का slope acceleration, dv upon dt acceleration होता है, तो स्लोप देगा भाई Acceleration और एरिया देगा displacement with proper algebraic sign. मतलब अगर Velocity ऐसे डिक्रीज होने लगी, बॉडी ऊपर को फेंकी थी, Velocity जीरो होगी, फिर बॉडी वापस आई ऐसे, राइट। और अगर ये ग्राफ मेरे पास यहां से जीरो टू टेन सेकंड का है, उसके बाद टेन टू फिफ्टीन सेकंड तक ये रहा, पंद्रह सेकंड तक का ही ग्राफ है, तो होगा क्या, ये वाला एरिया बेटा positive, half base ten into height कितनी, ten, half ten into ten, fifty बेटा। तो ये वाला इसका एरिया आ गया फिफ्टी यूनिट। यूनिट मतलब अगर आप, ए, मीटर पर सेकंड में और मीटर सेकंड में है ये तो मीटर आ जाएगा, तो ये आ गया फिफ्टी यूनिट। और नीचे वाला एरिया क्या है बेटा, ये वाला कितना बना बेस, पांच, हाफ फाइव इंटू ये कितना टेन, माइनस टेन है, माइनस टेन आप बोल सकते हो नेगेटिव एरिया आएगा। तो हाफ टेन इंटू फाइव कितना बना, ट्वेंटी फाइव यूनिट बेटा। फिफ्टी माइनस twenty five, A one minus A two करूंगा तो क्या आ जाएगा, डिस्प्लेसमेंट आ जाएगी।
Area with proper algebraic sign, जो पॉजिटिव एरिया है वो पॉजिटिव लेना है, जो नेगेटिव एरिया वो नेगेटिव लेना है। Area with proper algebraic sign आपको क्या देगा बेटा? डिस्प्लेसमेंट देगा। लेकिन अगर एरिया को ऐड करते गए तो तो डिस्टेंस आ जाएगा। देखो ना, अब मैं यहाँ से चला, सपोज बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रहा हूँ, एक दो तीन चार, पीछे चार कदम पीछे चला, चार मीटर डिस्प्लेसमेंट होगी मान लो, चार कदम आगे आया, आठ मीटर हो गई, डिस्टेंस तो हमेशा बढ़ता ही जाएगा ना, वो नेगेटिव थोड़ा होता है। तो अगर आप इस एरिया में इस एरिया को ऐड कर दोगे तो डिस्टेंस आ जाएगा। अब ये शानदार चीज है Velocity Time Graph की कि सारे एरिया को ऐड कर दोगे इररिस्पेक्टिव ऑफ their sign, तो आपके पास क्या आ जाएगा बेटा? Distance. A one plus A two आपको डिस्टेंस दे देगा, तीसरा एरिया भी होगा तो प्लस ए थ्री डिस्टेंस दे देगा, लेकिन विद प्रॉपर अल्जेब्रिक साइन जब आप ऐड करोगे तो डिस्प्लेसमेंट आ जाएगी। तो Velocity Time Graph का एरिया आपको क्या क्या दे सकता है? डिस्टेंस भी दे सकता है। और ये याद रखें, अगर आप सारे के सारे एरिया को इररिस्पेक्टिव ऑफ कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव ऐड करते जाओगे तो डिस्टेंस आ जाएगा, लेकिन जो पॉजिटिव है उसको पॉजिटिव लोगे, जो नेगेटिव है उसको नेगेटिव लोगे तो क्या आ जाएगा? तो डिस्प्लेसमेंट आ जाएगी। लो भाई, Velocity Time Graph draw कर रहा हूँ और वो कुछ ऐसा है। ये है टेन मीटर पर सेकेंड और ये दस सेकेंड तक है, ऐसा ग्राफ दस सेकेंड तक। उसके बाद अगले पाँच सेकंड तक ऐसा ग्राफ है, जीरो हो गई Velocity। उसके बाद आपका ग्राफ कुछ ऐसा चला, ये आपके पास मान लो माइनस टेन है और ये था फिफ्टीन और ये आ गया ट्वेंटी। टाइम है, सेकंड में है, ये टेन, ठीक है, ये माइनस टेन क्या मीटर पर सेकंड बेटा, ठीक है, ये टेन क्या मीटर पर सेकंड। टाइम या टेन सेकेंड या फिफ्टीन सेकेंड या ट्वेंटी सेकेंड। आपको डिस्टेंस भी कैलकुलेट करना, आपको डिस्प्लेसमेंट भी कैलकुलेट करना, थोड़ा जल्दी करें। इस ग्राफ में आपको डिस्टेंस भी बताना है कितना है और डिस्प्लेसमेंट भी बतानी है।
जैनी बोल। डिस्टेंस मुझे करवाए यहाँ पे, सामने दिख रहा है तेरे को। डिस्टेंस क्या लिखूं? ऐड करवा दे, पहला। डिस्टेंस बोल बेटा। पहला एरिया ये टेन है, ये फिफ्टीन है। ट्वेंटी फाइव ये दस सेकंड हुए या पंद्रह सेकंड हुए या बीस सेकंड हुए बेटा? भाई मूर्ख, ये पहले क्या बन रहा है यहाँ पे? रेक्टेंगल नहीं दिख रही है? फिर उसका एरिया फाइंड करने में तेरे क्या तकलीफ़ है? अगली ट्रायंगल है। वो रेक्टेंगल का एरिया या नहीं बोल बेटा? Ten into ten hundred metre आ गया पहला। अगले वाला। हाफ़ इंटू बेस कितना लिखूं? फाइव फिफ्टीन माइनस टेन बेटा फाइव हाइट कितनी है? टेन इंटू टेन अगला बेटा, ये भी ट्रायंगल है। क्या? Half into base twenty minus fifteen five height minus ten है ना? लेकिन मैंने मैग्नीट्यूड लेना क्योंकि मैं डिस्टेंस फाइंड आउट कर रहा हूँ। सारे ऐड करना है मैंने। तो मेरे पास आ गया डिस्टेंस कितना बेटा? Hundred plus twenty five plus कितना बेटा? ट्वेंटी फाइव कितना आ गया? वन हंड्रेड एंड फिफ्टी मीटर तेरे पास डिस्टेंस आ गया। डिस्प्लेसमेंट कितनी आ गई? वन हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव पहला प्लस ट्वेंटी फाइव अगले वाला minus twenty five twenty five minus twenty five zero तो डिस्प्लेसमेंट कितनी आ गई? हंड्रेड है ना बेटा? डिस्प्लेसमेंट आपके पास आ गई hundred plus twenty five minus twenty five कितनी बच्चों? वन हंड्रेड मीटर कोई दिक्कत किसी को? तो कुछ इस तरीके से आपको कैलकुलेशन करनी है। क्या मैं आगे चल सकता हूँ? सभी को समझ में आया बेटा? स्पीड और Velocity के बारे में आ गया, अब बात आ गई Acceleration की। Acceleration क्या होता है बच्चों? Rate of change of velocity with respect to time is known as acceleration. Rate of change of velocity with respect to time is known as acceleration. बैठ जानी।
डिफरेंशिएशन कर चुके हैं हम लोग, तो अब कोई तकलीफ नहीं है अगर मैं लिखूं कि ए है क्या होता है D V upon D T. बेटा कोई परेशानी किसी को? Rate of change of velocity with respect to time is known as acceleration. मुझे बताओ Velocity क्या होती है भाई? Rate of change of displacement with respect to time. तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं d by d t of v, v क्या था? D S upon d t, d by d t of d S upon d t. तो ये तो दो बार डिफरेंशिएशन हो गया ना, d by d t of d by d t of s, और डबल डिफरेंशिएशन समझ रहे हो ना बेटा, d by d t of d by d t of s, दो बार डिफरेंशिएट किया इसको। और इसका सिंबल होता है d square S upon d t square. Acceleration को ऐसे भी लिखा जाता है। डबल डिफरेंशिएशन का सिंबल क्या बेटा? डी स्क्वायर पहले डी के ऊपर स्क्वायर, पीछे फिर डी के ऊपर स्क्वायर, डी टी स्क्वायर। इसका मतलब होता है double differentiation of S. S के ऊपर वेक्टर लगा देना बेटा, वेक्टर है, डिस्प्लेसमेंट है वो। तो आप Acceleration को क्या लिख सकते हो? D V upon D T. और आप Acceleration को क्या लिख सकते हो? D square S upon D T square भी लिख सकते हो। डबल डिफरेंशिएशन का symbol d square S upon d t square बचा। तो आप भाई Acceleration को लिख सकते हो d v upon d t या d by d t of d by d t of s या d square S upon d t square. पर आप Acceleration को ऐसे भी तो लिख सकते हो बेटा, a is equal to d v upon d t तो था ना। चलो डी एस से ही मल्टीप्लाई करो, डी एस से ही डिवाइड करो, कोई फर्क तो नहीं पड़ा, इसने तो कैंसिल ही होना है। लेकिन जब मैंने डी एस से मल्टीप्लाई किया और डी एस से डिवाइड किया और दोनों को कैंसिल ना करके छोड़ दिया ऐसे, ठीक, तो मैं क्रॉस देख रहा हूं, ये D S upon D T क्या बना? V, v is equal D S upon D T, velocity बेटा ये बन गया Velocity। तो मैं क्या ऐसा लिखूं, v into d v upon D S, ये v बन गया है ना, v into d v upon D S. हाँ, Acceleration ऐसे भी लिखी जाती है, v into d v upon d s. तो अब Acceleration क्या आपके पास तीन फॉर्मूले आ गए, d v upon d t, d square S upon d t square और v into d v upon D S के बराबर। लगाने बेटा, वेट एरो लगाओ, ये डिस्प्लेसमेंट है, वेक्टर में तो एरो लगेगा, ये रहा वेक्टर का एरो, ये रहा वेक्टर का arrow, D S upon D S, ठीक है, v into d v upon d S. तो आगे जहां कहीं भी जरूरत पड़ेगी मैं a d v upon d t का यूज भी करूंगा बच्चों, और v into d v upon D S का यूज भी करूंगा, ठीक।
और सुनिएगा, या Velocity है 2 मीटर पर सेकेंड, या हो गई 4 मीटर पर सेकेंड, मतलब magnitude is increasing. Body forward direction में जा रही थी तो Velocity पॉजिटिव बेटा, मैग्नीट्यूड इंक्रीज हो तो जो साइन Velocity का वही वही Acceleration का, तो Velocity पॉजिटिव तो Acceleration भी पॉजिटिव। और प्रैक्टिकली मैंने आपको कुछ ऐसे बताया था कि गाड़ी में आप बैठे हो, गाड़ी जा रही है फॉरवर्ड डायरेक्शन में, और जिस डायरेक्शन में गाड़ी जा रही है आपने साथ में एक्सेलेरेटर के ऊपर पाँव रख दिया तो Acceleration भी उधर हो गई। भाई मैग्नीट्यूड बढ़ेगा ही, और क्या होगा। तो जब Velocity पॉजिटिव तो Acceleration भी पॉजिटिव, अगर मैग्नीट्यूड बढ़ रहा है। लेकिन अगर मैग्नीट्यूड कम हो रहा है तो क्या हुआ, गाड़ी जा रही है आगे, तुमने ब्रेक पे पाँव रखा है तब ऐसा होगा, Acceleration पीछे नेगेटिव। तो अगर मैग्नीट्यूड डिक्रीज हो रहा है तो Velocity और Acceleration का साइन अलग, अगर मैग्नीट्यूड इंक्रीज हो रहा है तो Velocity और Acceleration का साइन सेम। तो वही मैंने बोला, Velocity पॉजिटिव तो Acceleration भी पॉजिटिव, लेकिन यही बॉडी आगे जा रही है, लेकिन Velocity थी 4 मीटर पर सेकंड, बाद में हो गई 2 मीटर पर सेकंड, मैग्नीट्यूड कम हो रहा है। अगर Velocity पॉजिटिव है तो Acceleration नेगेटिव। ये तो पहले ही बोल चुका हूँ, दोबारा आ गया, बार बार इसलिए करवा रहा हूँ हर पेज पे ताकि आप लोगों को ये दिमाग में बैठ जाए अच्छे से। मतलब इनडायरेक्टली वो ये बोलना चाह रही तू यहाँ बैठ जा इधर <laughs> बड़े आराम से देख रहा है। अच्छा देखना क्या, बैठ आराम से, चौकड़ी मार के बैठ। नहीं ये सारा वही है जो यहाँ पर करवाया, ये सारा वही है, कोई आपको नोट करने की जरूरत नहीं है, बस इतना नोट करिएगा। क्या मैं आगे चलूं? बात Acceleration तक पहुंच गई और बात बात आएगी कि आपके पास इस चैप्टर में, इस चैप्टर में नहीं पूरी physics में अगर Acceleration की प्रॉब्लम आएगी तो कितने टाइप की होंगी। फिलहाल तो इस चैप्टर में रहते हैं, लेकिन यहाँ जो हम करने वाले हैं अगले 2-3 लेक्चर कोई मिस करने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये जो करने वाले हैं ये आपका बेसिस बनने वाला है। कांस्टेंट Acceleration की प्रॉब्लम के शॉर्टकट आने वाले हैं। पहले आज मैं डेरिवेशन करवाऊंगा कुछ एक जो आपके स्कूल के लिए ज़रूरी है, और फॉर्मूले जो हम नाइन्थ में नहीं करते थे, v equal to u plus a t, s equal to u t plus half t square, है ना, स्कूल वाले उसकी डेरिवेशन पूछ लिया करते हैं, तो वो डेरिवेशन भी आपको करवाऊंगा, फॉर्मूले भी बताऊंगा। इसके बाद आपने वो सारे फॉर्मूले आपके पास अवेलेबल रहेंगे, असाइनमेंट जो मिली है वो सारे क्वेश्चन खुद करने हैं, करने हैं। लंबा तरीका जाएगा, आधा आधा पेज भरेगा, कहीं एक जगह पेज भरेगा। उसके बाद मैं करवाऊंगा फिर शॉर्टकट, वो शॉर्टकट से फिर दोबारा यही क्वेश्चन करना है, और दोबारा जब क्वेश्चन करोगे तो जो आधा पेज है एक पेज भरा होगा, शायद तुम अपने दिमाग में बोल दोगे हाँ ये आंसर आएगा जिसका।
क्योंकि ये एक्सरसाइज ज़रूरी है स्कूल के लिए, ये लंबे लंबे क्वेश्चन जो करना है, क्योंकि स्कूल वालों को ये पसंद है। फॉर्मेट ही है, उनके गलती नहीं है, फॉर्मेट ही है बोर्ड एग्जामिनेशन का। कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन का फॉर्मेट है कि तूने कैसे निकाला कैसे निकाला, भाड़ में गया तो बस टिक कर चलता बन। चार ऑप्शन होती है, सही वाले टिक टिक करनी होती है, कोई परवाह नहीं मारता तुमने कैसे किया कैसे नहीं किया। तो, तो अपने को तो दोनों पे चलना ना बेटा। चलिए आगे चलो। मोशन इन वन डायमेंशन में आपको जो प्रॉब्लम मिलेंगी वो तीन टाइप की मिलेंगी। पहला मोशन विद यूनिफॉर्म Velocity, और अगर यूनिफॉर्म Velocity होगी तो बेटा क्या हुआ, Acceleration zero. dv upon D T, acceleration क्या होता है, डीवी अपॉन डी टी ना, तो Acceleration आप लिखोगे डीवी अपॉन डी टी। अगर Velocity कांस्टेंट है मैग्नीट्यूड में भी और डायरेक्शन में, तो ऑब्वियस सी बात है Acceleration जीरो। दूसरे टाइप की मोशन आपको मिलेगी motion with uniform acceleration, non uniform Velocity होगी लेकिन यूनिफॉर्म Acceleration मतलब Acceleration कांस्टेंट। और तीसरे टाइप की प्रॉब्लम मिलेगी Acceleration वेरिएबल, जिसमें Acceleration कांस्टेंट नहीं है, Velocity नॉन यूनिफॉर्म है लेकिन Acceleration लगातार वेरी कर रही होगी, वो टाइम डिपेंडेंट होगी या फिर डिस्टेंस डिपेंडेंट होगी, किसी ना किसी और फैक्टर के ऊपर डिपेंड करेगी। जैसे जैसे डिस्टेंस बदल रहा है Acceleration बदल रही है, जैसे जैसे टाइम बदल रहा है Acceleration बदल रही है। बस तीन ही टाइप की प्रॉब्लम इस चैप्टर में आपको एनकाउंटर करोगे आप, और हमें उन तीनों टाइप की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के अब तरीके ढूंढना है। तीन टाइप की प्रॉब्लम इस चैप्टर में मिलेंगी, अगले चैप्टर में भी तीन ही टाइप की हैं, दो टू डायमेंशन। हाँ बेटा,
सर अगर हम यूनिफॉर्म स्पीड की बात करें तो
यूनिफॉर्म स्पीड में बेटा Acceleration हो सकती है, या यूनिफॉर्म स्पीड में, सॉरी क्या, यूनिफॉर्म Velocity में Acceleration जीरो होगी।
यूनिफॉर्म स्पीड यूनिफॉर्म स्पीड में भी ज़ीरो
यूनिफॉर्म स्पीड अगर है तो Acceleration हो सकती है। कैसे सोचो, डायरेक्शन चेंज कर सकती है, और डायरेक्शन चेंज करेगी तो Velocity चेंज करेगी, और Velocity चेंज करेगी तो फिर Acceleration तो आ गई। सर्कुलर मोशन करेंगे हम आगे जाके, और उसमें क्या होता है, Velocity speed uniform, Velocity ever changing, उसमें Acceleration आ जाती है, इसका नाम होता है सेंट्रीपिटल Acceleration. तो अगर स्पीड कांस्टेंट है तो Acceleration हो सकती है, क्योंकि डायरेक्शन अगर चेंज करेगी तो Velocity चेंज करेगी, Velocity चेंज करेगी तो Acceleration हो जाएगी। लेकिन Velocity अगर कांस्टेंट है, v vector अगर कांस्टेंट है तो मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट है, डायरेक्शन भी कांस्टेंट है, फिर Acceleration पक्का जीरो है, है ना। बैठ बेटा, जैसे ही आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन आए तो वो पूछते रहिए साथ साथ।
तो आपके पास सिर्फ तीन टाइप की प्रॉब्लम मिलेंगी, इस चैप्टर में भी, अगले चैप्टर में भी, और ये होने वाला है laws of motion work power energy में भी, क्योंकि वहाँ भी जैसे ही यूनिफॉर्म Acceleration आएगी या यूनिफॉर्म Velocity आएगी तो आपको यही करना है जो आप यहाँ सीखोगे। प्लस टू का पहला ही चैप्टर में चार्जेस की मोशन आएगी और वो यूनिफॉर्म Acceleration की मोशन हो सकती है। जो आप यहाँ सीखोगे वही प्लस टू के चैप्टर में करना, मतलब ये आपका, आपका बेस बन रहा है, और ये बेस अगर अच्छे से बन गया तो बहुत सारे चैप्टर इसी चैप्टर में हो जाएँगे। इसलिए कोई लेक्चर मिस नहीं करना, आगे वाले आने वाले लेक्चर बहुत ध्यान से सुनना है, और जो समझ में नहीं आए वो बार बार पूछो, दो दस बार पूछो, बीस बार पूछो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके फंडामेंटल जो कॉन्सेप्ट्स है वो एकदम से स्ट्रांग होने चाहिए जब ये चैप्टर खत्म होगा। तीन तीनों टाइप की नोट कर ली बेटा। अब पहले टाइप की मोशन विद यूनिफॉर्म Velocity बचा, मोशन विद यूनिफॉर्म Velocity मतलब Acceleration जीरो, यूनिफॉर्म Velocity का मतलब है v कांस्टेंट, ये v सिर के ऊपर एरो लगा है वो कांस्टेंट, मतलब मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट और डायरेक्शन भी कांस्टेंट, तब Acceleration जीरो। और अगर Acceleration जीरो होगी, आप जानते हो आपने नाइन्थ में ये फॉर्मूला किए हैं सारे के सारे जो कि यूनिफॉर्म Acceleration के थे, क्या v is equal to u plus a t, पर a तो बेटा जीरो है, तब तो v इक्वल टू u आ गया, वो तो पता ही है, जब Acceleration ही तो v इक्वल टू u ही रहेगा, यूनिफॉर्म Velocity है। दूसरा v square minus u square is equal to into zero into s, अरे Acceleration जीरो है भाई, यहाँ से भी v इक्वल टू u आ गया। तीसरा S N H, S N H पहले पढ़ा पहले नाइन्थ में, चलो कोई नहीं अभी करवाऊँगा उसके बाद बताऊँगा। तीसरा एक और है s equal to U T plus half T square, a zero, s equal to U T, एक ही फॉर्मूला रह गया तुम्हारे पास। ये तो ये बोल रहा है v इक्वल टू you, ये भी बोल रहा है v इक्वल टू you, तो v इक्वल टू you तो अपने को पता ही है, वो तो होना ही है। यूनिफॉर्म Velocity जब बोली तो फाइनल Velocity तो इनिशियल Velocity के बराबर होनी होनी है, तभी तो यूनिफॉर्म Velocity बोली। लेकिन s इक्वल टू यू टी सिर्फ एक फॉर्मूला रह गया, इसके बाहर आपको जाना नहीं है, यही फॉर्मूला लगेगा अगर यूनिफॉर्म Velocity बॉडी चल रही है। अपने सारे दरवाजे बंद कर दो, जैसे ही पता चले कि बॉडी बॉस यूनिफॉर्म Velocity चल रही है, ज्यादा कंफ्यूज होना ही नहीं है, क्या करें क्या ना, कुछ नहीं कर, कर ही नहीं सकते तुम कुछ। एक फॉर्मूला लगाने के लिए s इक्वल टू यू टी, इसमें दो चीजें गिवन होगी, एक फाइंड आउट करनी होगी, खत्म कहानी। तो सबसे पहले प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करिए, क्या वो यूनिफॉर्म Velocity की है, अगर है तो आपके सारे रास्ते बंद है, एक ही रास्ता खुला है बस, इसके सिवा कुछ और कोई कंफ्यूजन नहीं। एस इक्वल टू यू टी के सिवा कुछ नहीं कर सकते आप। मोशन विद यूनिफॉर्म Velocity में सिर्फ एक फॉर्मूला आपके लिए खुला रह गया, s इक्वल टू यू टी। कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बस प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर ली थी कि यह है यूनिफॉर्म Velocity कि नहीं है। अगर है तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, सीधा टारगेट करो s इक्वल टू यू टी को। दो चीजें गिवन है, एक फाइंड आउट करनी है, कुछ आपके बस में है ही नहीं, कुछ नहीं कर सकते आप, और एक ही फॉर्मूला है।
आगे चलो, आगे आगे। अब यूनिफॉर्म Acceleration बेटा, नॉन यूनिफॉर्म Velocity में यूनिफॉर्म Acceleration हो सकती है, Variable Acceleration भी हो सकती है, लेकिन दूसरे टाइप की कौन सी आ रही है? यूनिफॉर्म Acceleration. ये रही motion with uniform Acceleration, a constant. और अगर ए कांस्टेंट है तो हमारे पास चार फॉर्मूले आएँगे, v is equal to u plus a t, s equal to u t plus half t square. इसलिए बोल रहा हूं कि नाइन्थ में भी किए आप लोगों ने फॉर्मूले, मैं डिराइव करवाने लगा हूं। S equal to v equal to u plus a t बेटा, ये मैंने चार फॉर्मूले जो लिखे हैं छोटे थोड़े छोटे हैं, दूर तक ताकि दिखे। एक है v equal to u plus a t, vector formula बेटा, लेकिन मोशन इन वन डायमेंशन में u और a के बीच का एंगल या तो जीरो होगा या वन एटी होगा। वन डायमेंशन है ना बेटा, स्ट्रेट लाइन में चल रहे हैं, तो u और a या तो सेम डायरेक्शन में होंगे या अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, या तो v equal to u plus a t बनेगा, r max equal to a plus b vectors में, r minimum a minus b, तो या तो v equal to u plus a t बनेगा, v equal to u minus a t, one dimension में। टू डायमेंशन में जाएँगे तो बहुत वाइड पॉसिबिलिटीज ओपन हो जाएँगी। तो भाई आपके पास चार फॉर्मूले हैं करने के लिए अभी, वो चार फॉर्मूले दूर से अगर नजर नहीं आ रहे तो मैं करूं v is equal to u plus a t बेटा, दूसरा s equal to u t plus half t square, ये भी वेक्टर फॉर्मूला है भाई। तीसरा v square minus u square equal to two s बेटा, ये भी वेक्टर फॉर्मूला है। और ये पता क्या फॉर्मूला है, v square minus u square is equal twice of a dot s होता है, ये ए एस नहीं होता, नाइन्थ में आपने जो किया था वो ए एस था सिर्फ, लेकिन अब ये ए डॉट एस है, ए और एस के बीच के अगर एंगल जीरो है कॉस जीरो वन तो टू एस आ जाएगा, अगर एंगल वन एटी ए और एस के बीच का तो माइनस टू एस हो जाएगा, अगर एंगल कुछ और है टू एस कॉस थीटा हो जाएगा। और एक लास्ट मामला जो क्या है हमारे पास आएगा एस एन एथ, वो होता है u plus a by two into two n minus one बेटा, into two n minus one, ये भी वेक्टर फॉर्मूला है। और जब वेक्टर फॉर्मूले आपके पास हैं तो वेक्टर की पावर अब आप जानते हो, इसीलिए हमने पहले वेक्टर किए, बाद में मोशन इन वन डायमेंशन कर रहे हैं। जैसे टू डायमेंशन में जाएँगे तो इन फॉर्मूला की पावर जान के आपको हैरानी होगी क्या क्या कर सकते हैं फॉर्मूला। अभी तो सिर्फ ये है ना कि थीटा जीरो हो सकता है या फिर वन एटी, आर मैक्स एक plus b, r minimum a minus b, अभी तो दो ही चीज़ें आपको पता है। जैसे टू डायमेंशन में घुसेंगे और एंगल वेरी करने लगेगा तो आप देखोगे तो लंबी लंबी डेरिवेशन जो है वो चुटकियों में निकलेंगे ऐसे, और तरीके से वो बहुत लंबी डेरिवेशन होगी। वेक्टर का फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो दो लाइन में ख़त्म। क्या मैं आगे चलूँ? मुझे डेरिवेशन करनी है पहले फॉर्मूले की v is equal to u plus a t की, बिना वेक्टर लगाए, क्योंकि v is equal to u plus a t होगा या v equal to u minus a t होगा, किसमें, वन डायमेंशन मोशन में। लो भाई डेरिवेशन मुझे करनी है पहले फॉर्मूले की, और वो पहला फॉर्मूला है v is equal to u plus a t, right, v equal to u plus a t.
So what I have assumed is that suppose a body is moving in forward direction with initial velocity u, तो उसकी इनिशियल Velocity क्या बेटा? U मान रहा हूं। ये इसी डायरेक्शन में मैंने इसकी Acceleration मान ली बेटा, Acceleration भी इसी डायरेक्शन में, तो मैग्नीट्यूड ऑफ Velocity बढ़ेगा है ना बेटा। यहां टाइम जीरो है और यहां टाइम टी हो गया मान लो। जब टाइम टी हो गया तो मैग्नीट्यूड ऑफ Velocity बढ़ा और वो v हो गया। कितना हो गया जी? V। थोड़ी देर बाद टी टाइम के बाद उस Velocity की, उस बॉडी की Velocity हो गई v। S यहां पे जीरो था और यहां पे S हो गया S के बराबर। मैंने माना कि we have a body which is starting at a point at t is equal to 0. It has some initial velocity u and acceleration of the body is a. In time t, it covers a distance s and final velocity after time t is v. मतलब अगर आपको स्कूल में कोई बोले यार फॉर्मूला डिराइव करो तो आपने थोड़ा सा लिखना है, क्योंकि मैं तो सीधा चलता हूँ ना, ताकि आपको डेरिवेशन जो दो तीन लाइनें वो आसान लगे और, अ, सीधा आपके दिमाग में घुसे के बहुत ये तो आसान है, दो लाइन, दो लाइनों में डेरिवेशन हो रही है। किताब में वही पूरा पेज भरा होता है, वो लिखा होता है, लेकिन आपने ज़्यादा वर्बोस बुक की तरह नहीं होना है। बस सामने वाले को जब बोर्ड में आप, अ, लिखते हो ना, तो सामने वाले को आप बार बार बोलता हूँ आपको, उसको मान के चलो कि वो टीचर नहीं है, वो कोई अनपढ़ इंसान है, उसको आपको समझाना है। आप समझा पाए तो आपको नंबर देगा, नहीं समझा पाए तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे। तो उसको थोड़ा लिखिए कि suppose we have a body and at time t equal to zero it has some initial velocity u. The acceleration is also in the same direction and suppose the acceleration is a. After time t, मान लो suppose the body has traveled distance s and its final velocity is v. बस इतना। अगर इतना लिख लिया तो आपको v equal to u plus a t को मैं डिराइव करने लगा हूं। We know that क्या बेटा Acceleration क्या होता है? dv upon dt, ये तो बताया अभी मैंने थोड़ी देर पहले। तो बच्चा यहां से मैं dv लिख लूंगा, dv क्या आ गया? A dt, और a मैंने क्या बोला? कांस्टेंट, a constant है बेटा। इंटीग्रेट, अब dv का v बनाना है भाई, ये फॉर्मूला अगर आपको डिराइव करना है तो dv का v बनेगा तभी आप आएगा ना v। अब dv का v कैसे बनता है? इंटीग्रेट करके बनता है। dt का t कैसे बनता है? इंटीग्रेट करके बनता है। तो मैं क्या बोलूंगा? इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स बेटा, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स।
चलो भाई इंटीग्रेट करते हैं दोनों तरफ, तो dv का integration equal to a constant है ना बेटा, बाहर आ जाएगा, dt का इंटीग्रेशन। लिमिट भी तो डालनी है, when t equal to zero, time कहां से कहां तक वेरी किया, zero to t, time vary कर रहा है बेटा जीरो टू टी। जब टाइम जीरो है तो Velocity कितनी है, u। जब टाइम जीरो है तो Velocity u है, जब टाइम t है तो Velocity कितनी है, v। तो u to v। Sorry, उन्होंने मजाक बनाया हुआ है। हट। और, और काफी है। तो देखें बेटा यहां तक हम जा चुके हैं और इसके बाद अगला स्टेप आपका यह है dv का इंटीग्रेशन v, dt का इंटीग्रेशन लिखूं, लो भाई dv का इंटीग्रेशन v आ गया और लिमिट क्या थी, u to v, a constant है बाहर आ गया, dt के इंटीग्रेशन t आ गया, लिमिट क्या थी, जीरो टू t। V की जगह अपर लिमिट ऐसे सॉल्व करेंगे, v की जगह अपर लिमिट क्या लिखूं, v माइनस v की जगह लोअर लिमिट बोलो minus u equal to a, t की जगह upper limit t minus t की जगह लोअर लिमिट जीरो। क्या आ गया बेटा, v is equal to u plus at. Yes, you have derived the expression v is equal to u plus at. Proved. इस मेथड को हम बोलते हैं कैलकुलस मेथड। क्या बोलते हैं बेटा, कैलकुलस मेथड। ये कैलकुलस मेथड है जी डेरिवेशन का। हमने पहला फॉर्मूला डिराइव कर लिया। कांस्टेंट Acceleration जब होगी तो मजे से इस फॉर्मूले का यूज करो, v is equal to u plus at. A negative होगा या ऐसा बोलो कि थीटा 180 डिग्री u और a के बीच में होगा तो v is equal to u minus at हो जाएगा, u minus at. क्या हो गया है, और है तो अरे दवाई दुई खाने थे बेटा, हाँ है तो है, दवाई नहीं खाई, अजीब नमूना है यार, तो नीचे तो गोलियां पड़ी हैं तो बाहर ही खा लेने थे हैं। राजन के पास क्या है, क्या है तेरे पास? क्या है तेरे पास? <laughs> बोले, मेरे पास माँ है। <laughs> अबे है तो भाई तू कुछ नहीं है, खत्म हो गई सारी, खा गया। ऐसी कितनी पैरासीटामोल खाया था एक दिन में? पाँच है बस है, हट। खाएगा मैं। क्या ये आ गया V equal to U plus A T बेटा? पैरासीटामोल है, खावे तू नीचे ले लियो बेटा, चाहिए होगा तो नीचे है पैरासीटामोल, ऑफिस में पड़ी है। दे चिंपू दे बेटा, इसको चिंपू को पढ़ाई ले आएगा आगे। चिंपू लेके आ बे, तेरी गोली लेके आ, वो गोली पकड़ो उससे, आजा आगे आजा, इधर आओ ए। हद हो गया तेरे को, दुनिया को तेरी शक्ल दिखा रहा हूँ, तुम मार नहीं रहा, इधर आ गया, उसको दे क्या पानी है बेटा किसी के पास? पिला इसको पानी। ये पहला फॉर्मूला डिराइव हो गया, आगे चलें दूसरा फॉर्मूला डिराइव करते हैं जी। और दूसरा फॉर्मूला हमारे पास है S equal to U T plus half T square. फिर से, फिर से हमने वही ले लिया कि इनिशियल Velocity you बेटा, Acceleration भी इसी डायरेक्शन में, फाइनल Velocity v। मैं लिख लेता हूं जी, इनिशियल Velocity u आ गई, Acceleration a हो गई, फाइनल Velocity v हो गई। T इक्वल टू जीरो पे ये हालत है और t इक्वल टी टाइम पे ये हालत है। T इक्वल टू जीरो पे s भी जीरो है और t इक्वल टी पे s, s के बराबर है। वैसे ही थोड़ा सा लिख लेना है कि suppose we have a body and t is equal zero, its initial velocity is u. Suppose the acceleration of the body is a. After time t, the body has traveled distance s and its final velocity become v. लिखने के बाद उसके बाद हम कर लेते हैं जी कौन सा फॉर्मूला डिराइव कर रहे हैं बेटा, s equal to U T plus half A T square, यही डिराइव कर रहे हैं ना जी। तो देखो इसमें अपने को क्या चाहिए, s चाहिए, u चाहिए और t चाहिए। और s किसमें आएगा, Velocity वाले फॉर्मूले में आएगा। We know that v is equal to ds upon dt बेटा, राइट। तो ds आपके पास कितना आ गया, v dt।
यहाँ v है और यहाँ टाइम है। Velocity का अगर आप टाइम के साथ कोई रिलेशन जानते हो तो सब्स्टिट्यूट करो, क्योंकि Velocity कांस्टेंट नहीं है, टाइम के साथ वेरी कर रही है। और इंटीग्रेशन के लिए टाइम के साथ डिपेंडेंस हमें डालनी पड़ेगी। और हम जानते हैं, थोड़ी देर पहले तो की है, v क्या होता है? U plus A T, वो डिपेंडेंस डालनी पड़ेगी क्योंकि आगे dt है। तो मैं डालूं तो ds में लिखने लगा हूं जी u plus A T into D T. ये ऐसा बोलिए कि ds आपके पास क्या आ गया, u dt plus क्या बेटा A T D T. और अब integrating both sides, integrating both sides, अगर आप दोनों तरफ इंटीग्रेट करते हो तो आपके पास जो आया वो ये रहा। लिखूं बेटा, तो मैं बोलूंगा जी ds का integration equal to u into D T का इंटीग्रेशन बच्चों प्लस आगे बचा a constant T D T का इंटीग्रेशन। बोलो टाइम की लिमिट क्या डालूं, जीरो टू टी, देख रहे हो ना बेटा ऊपर जीरो टू टी, यहाँ भी टाइम की लिमिट डालनी है जीरो टू टी, लेकिन जब टाइम जीरो है तो एस कितना है बेटा जीरो, जब टाइम टी है तो एस कितना है एस। लिमिट कैसे डाली समझ में आ गया? जब टाइम जीरो है तो एस भी जीरो है, ओरिजिन हमने यहीं पे लिया है, और जब टाइम टी के बराबर है तो एस हमने क्या माना है, एस के बराबर ही माना है, डिस्टेंस एस के बराबर है। कहीं कोई दिक्कत आए, लिमिट में दिक्कत आए कुछ और तो बताना। सुबह से कोई गोली नहीं खाई? तो जब तेरे को लग रहा था बुखार है तो खा ले, गोली खानी चाहिए थी। <clears throat> सबसे पहले सेहत का ध्यान रखिए। और आजकल बुखार बुखार तो आ ही रहा है, तो ये पैरासीटामोल वगैरह तो जेब में रख लिया करो, नहीं हो तो नीचे ऑफिस में होती पड़ी तो वहाँ से मांग ली, डब्बा होता है मेडिकल, मेडिकल किट पर नीचे पड़ी हुई है, तो वहाँ से ले सकते हो। तो बुखार ज़्यादा चढ़ेगा तो कैसे पड़ेगा बेटा? क्या इतना हो गया? डीएस का इंटीग्रेशन बोलो, एस डी टी का और डी टी का टी डी टी का T square upon T raise power one plus one divide one plus one. चार पांच बच्चे बोल पा रहे हैं बेटा, सबको बाकी ऊपर चल रहा है। T raise power one plus one divide one plus one, x raise power n का फॉर्मूला है ना। तो मैं लिखूं यहाँ पे डी एस का इंटीग्रेशन आ गया बेटा एस, लिमिट आ गई जीरो टू एस, dt का इंटीग्रेशन आ गया टी, लिमिट आ गई zero to T. A T D T का इंटीग्रेशन आ गया टी स्क्वायर बाय टू और लिमिट आ गई जीरो टू टी। डालिए लिमिट, एस की जगह upper limit S minus lower limit zero. तुमने पूरा लिखना है, मैं लाइन बचा रहा हूं अपनी थोड़ी सी। S minus zero is S, सीधा लिख दिया मैंने। आगे टी माइनस जीरो, टी की जगह upper limit T minus T की जगह lower limit T minus zero क्या बनेगा U T, right, plus A by two T square, T की जगह upper limit T square minus zero है ना बेटा, टी स्क्वायर ही बच गया, लिख दूं सीधा ही हाफ ए टी स्क्वायर। मैंने प्रूव कर दिया S equal to U T plus half A T square. दूसरा फॉर्मूला प्रूव कर चुके हैं हम लोग, हम दूसरा फॉर्मूला प्रूव कर चुके हैं। कुछ दिक्कत है बेटा आ रहा समय में? हम दूसरा फॉर्मूला प्रूव कर चुके हैं और मैंने आपको बताया था मैथमेटिकल टूल भूलने नहीं है। जिसको मैथमेटिकल टूल याद रहे उसके लिए physics आसान है, कुछ नहीं है। इंटीग्रेशन का यूज हो रहा है यहाँ पे, अगर आप इंटीग्रेशन के फॉर्मूले भूल चुके हो तो आपके लिए परेशानी है। T D T X raised power N का integration X raised power N plus one divide by N plus one, मैंने वो अप्लाई किया है। सभी को याद है? नहीं तो मैथमेटिकल टूल अगर तुम्हें लग रहा है भूल रहे हैं तो पांच लेक्चर पढ़े हैं, उन पांच लेक्चर को रिवाइज करिए। जब भी टाइम मिले थोड़ा फास्ट स्पीड पे चला कर रिवाइज कर सकते हो, याद आ जाएंगी सारी चीज़ें। वो फॉर्मूले आपको आते होना चाहिए। जिसको मैथमेटिकल टूल आते हैं उसके लिए physics मुश्किल नहीं है। U T plus half A T square है ना बच्चा। और अगर कोई बोले यार जब टी टी वन टी की, टी की लिमिट बोले जीरो टू टी नहीं है, T one to T two है, लिमिट ही चेंज करनी है हमने और क्या करना है। अगर टाइम की limit T one to T two करें और डिस्टेंस की limit S one to S two करूं तो क्या हो जाएगा, यहाँ S one to S two और ये क्या बन जाएगा S two minus S one, और ये क्या बन जाएगा बेटा टी की जगह T two minus T one, U into T two minus T one, यहाँ क्या आ जाएगा half A T two square minus T one square. ऐसा भी हो सकता है फॉर्मूला अगर हमने लिमिट चेंज कर दी कि जी टी टी वन से स्टार्ट हुआ टी टू पे जाके खत्म हुआ, एस एस वन से स्टार्ट हुआ एस टू पे जाके खत्म हुआ, तो फॉर्मूला आपके पास क्या बन जाएगा, उस केस में फॉर्मूला बनेगा S two minus S one. समझ रहे हो ना बेटा, लिमिट ही डालनी है मैंने और क्या करना है, एस की जगह S two minus S one, तो S two minus S one will be equal to U into बोलो T two minus T one plus half A, आगे बच्चा T two square minus T one square. अगर आप लिमिट जो है वो S one to S two रखते हो और टाइम की limit T one to T two रखते हो तो फॉर्मूले की शक्ल बदल जाएगी, लेकिन आपको स्कूल में रिक्वायर्ड यही होगा। ये इसलिए कि अगर कहीं पे आपको दिखे बाई चांस ऐसा फॉर्मूला तो आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। लिमिट तो बदली और क्या किया।
ठीक है जी बच्चों, दो फॉर्मूले हम डिराइव कर चुके हैं, हम तीसरे पे जा रहे हैं। फ्यूचर इज नाउ, इसको पता नहीं इसकी पेंट पे क्या लिखा हुआ। <laughs> फ्यूचर इज क्या? अननोन नाउ। एक प्लस टू का बच्चा सुबह तो टी शर्ट पे लिखवा लिखवा के आया तो पीछे फ्यूचर इज अननोन, तो उसको ड्राइवर बना दिया लोगों ने। <laughs> बोले ऐसे कैसे, सेब के पीछे वाला बंदा है, बोले तू ट्रक ले और तेरा फ्यूचर पता है, ड्राइवर है तू, कमाल है। तो ऐसे जैसे तू भी कुछ करने वाला है, कमाल नहीं। चलो बेटा आगे दो हो गए ना, तीसरे पे चलो बच्चों। मोशन इन वन डायमेंशन में तीसरा formula v square minus u square equal to two S, v square minus u square equal to two A S. तो ऐसा कोई फॉर्मूला जिसमें v हो और s हो और a हो, कौन सा बेटा? कोई ऐसा फॉर्मूला जिसमें v हो, a हो, s हो। Acceleration के दो ही तो फॉर्मूले थे, तीन थे बल्कि दो ही फॉर्मूले थे। एक था dv upon dt, अब उसमें कहीं a और s नहीं आता। दूसरा था v into dv upon ds, ये भी तो था ना बेटा। तो इसका मतलब यह हो गया कि आप लिख सकते हो कि v dv कितना है, a ds के बराबर है। Again integrating both sides, integrating both side क्या बोलेगा, v dv का integration equal to a constant है बेटा, ds का इंटीग्रेशन। लिमिट क्या डालूं बोलो? बिल्कुल बेटा, ये initial velocity is equal to zero पे u थी, Acceleration भी इसी डायरेक्शन में थी जी, है जी, और t is equal to zero पे ये सब हो रहा था। टी टाइम के बाद बॉडी यहाँ पहुंची, जब यहाँ पहुंची तो फाइनल Velocity v हो चुकी है। S की लिमिट क्या थी बेटा, यहाँ जीरो था और यहाँ पे s, s के बराबर हो चुका है। तो s की लिमिट क्या डालूं, जीरो टू एस बेटा, है ना बच्चों? चलो भाई जीरो टू एस डाल दो। और v की लिमिट क्या डालूं बोलो, बोलो भाई, u to v।
वीडीवी का इंटीग्रेशन बताना है जी आपको, v into D V. अब यहाँ नहीं सब्स्टिट्यूट करना v equal to u plus A T, यहाँ टाइम के ऊपर डिपेंडेंस नहीं है। वी डी वी आपका सीधा सीधा आ गया है ना बच्चों, तो वी डी वी अगर आपका सीधा सीधा आ गया तो आपको बताना है जी <clears throat> बानवी चतरा वी डी वी का इंटीग्रेशन। जागृति ठाकुर है बेटा, हाँ जागृति, वी डी वी का integration v square by two, x into d x का जैसे होता है वैसे v into d v. X raise power n का फॉर्मूला क्या था, x raise power n plus one divide by n plus one, तो v raise power one plus one divide by one plus one, it is v square by two. तू शुरू कर, कर बेटा, रिवाइज कर मैथमेटिकल टूल्स। ऐसे कि कब तक चलेगा तेरा ऐसे मैथमेटिकल टूल जिसके वीक है उसकी physics अपने आप वीक हो जाएगी, बार बार बोल रहा हूँ मैं। तो मैं क्या लिखूं जी, वी स्क्वायर बाय टू लिखूं और limit u to v, right. अगले वाला ए कॉमन है, डी एस का integration s, limit zero to s, v की जगह upper limit v square by two minus v की जगह लोअर लिमिट, तो u square by two equal to a into s minus zero, a s आ गया भाई, v square minus u square equal to two S. हमने तीसरा फॉर्मूला भी डिराइव कर लिया। ये सारे कैलकुलस मेथड चले हुए बेटा, मतलब इंटीग्रेशन से जो भी हम कर रहे हैं वो सब कैलकुलस मेथड में आ रहा है। बैठ बेटा जागृति, बैठो चतरा। लिमिट अगर S one to S two करोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा फिर S two minus S one, two A S two minus S one. तीन फॉर्मूले डिराइव कर लिए कैलकुलस मेथड से, लास्ट बचा अब करने के लिए एस एन एस वाला, वो भी कर लेते हैं। चलें आगे,
Yes, sir.
इतना हो गया। ये रहा जी आपका चौथा फॉर्मूला, ध्यान से सुनिएगा। यहां एक बॉडी हमारे पास है, और बॉडी फॉरवर्ड डायरेक्शन में चल निकली भाई। उसकी इनिशियल Velocity थी u, जैसे मान रहे हैं हम शुरुआत से है ना, इनिशियल Velocity उसकी u थी, उसके पास Acceleration भी थी और इसी डायरेक्शन में थी। ये बेटा u आ गई और ये Acceleration आ गई, और t is equal to n second के बाद बॉडी यहाँ पहुँची और यहाँ उसकी Velocity थी v। अब टाइम क्या ले रहा हूँ मैं, t की जगह n मान रहा हूँ। N second के बाद बॉडी कहाँ पहुँची, यहाँ। एक सेकंड पहले बॉडी कहाँ थी, यहाँ, n minus one. N second के बाद यहाँ है बेटा, एक सेकंड पहले यहाँ थी। मैं अगर इस डिस्टेंस की बात करूँ, किस डिस्टेंस की भाई, ये वाला डिस्टेंस की, क्या मैं इसको एस एन बोल सकता हूँ? Distance travelled in n second, S N is distance travelled in n second. और क्या मैं इसको एस एन माइनस वन बोल सकता हूँ, distance travelled in n minus one second? Suffix में बेटा ऐसे मल्टीप्लाई मत करके बैठ जाना, ऐसे एस बड़ा और एन छोटा, एस बड़ा और एन माइनस एन छोटा, ऐसे सफिक्स में लगाया मैंने एन, ताकि आपको पता चले कि कितने सेकंड का डिस्टेंस हम वो डिपिक्ट कर रहे हैं वहाँ पे। तो ये आ गया S N, distance travelled in N second, और ये आ गया एस एन माइनस वन। तो फिर एस एन एच किसको बोलते हैं? S N minus S N minus one, एक सेकंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल हुआ उसको एस एन एच बोलते हैं। मान लो कि आपसे कहा जाए कि find distance travelled in tenth second, तो बेटा ये t is equal ten second है, ये नाइन है, नाइन से टेन के बीच में जो है उसको क्या बोलेंगे, एस टेंथ। क्या मेरी बात समझ रहे हो? कोई बोले यार ये फाइव सेकंड है और ये फोर सेकंड है, तो ये क्या आएगा बेटा, एस फिफ्थ। फिफ्थ सेकंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, चार और पाँच के बीच में डिस्टेंस ट्रेवल हुआ, सिर्फ एक सेकंड का डिस्टेंस है एस एन एथ। तो अगर ये एन माइनस वन है आगे वाला टाइम और पीछे वाला बेटा एन माइनस वन, ये टाइम एन और ये एन माइनस वन, तो फिर इस एक सेकंड में जो डिस्टेंस ट्रेवल हुआ उसको एस एन एथ बोलते हैं, और वो कितना होगा, S N minus S N minus one के बराबर होगा। S N th is S N minus S N minus one. मैं पहले कैलकुलस मेथड से करता हूँ, फिर उस मेथड से भी करूँगा जिस मेथड से आपको स्कूल वालों ने करवाया होगा। पहले कैलकुलस मेथड बेटा कौन से फॉर्मूले के लिए, एस एन एथ के लिए, और वो एस एन एथ क्या है, u plus a by two into two n minus one. मुझे ये फॉर्मूला अब डिराइव करना है जी।
ये भी एक्चुअली डिस्टेंस बोलना गलत होगा, this is actually formula for displacement, displacement in nth second. और आप जानते हो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट अलग होते हैं। अगर एक ही स्ट्रेट लाइन में बॉडी जा रही है, डायरेक्शन ना चेंज करे तब तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम है, लेकिन बीच में कहीं बॉडी ने डायरेक्शन चेंज कर ली तो, तो डिस्टेंस अलग हो जाएगा, डिस्प्लेसमेंट अलग हो जाएगी। So we should be precise, this is actually displacement in nth second. ये फॉर्मूला क्या है के लिए बेटा? Displacement in nth second. Distance बोलना अवॉइड करते हैं। So now we are well aware that v किसके बराबर होता है बेटा? ds upon dt। तो ds कितना आ जाएगा बच्चों? V dt। पर ये तो टाइम के साथ वेरिएशन है यार, और टाइम के साथ तो फॉर्मूला पता है हमें, v is equal to u plus at होता है ना। V क्या होता है? U plus at। तो मैं लिखूं v आ गया u plus at into dt बेटा। ठीक है बेटा, थोड़ा वो पुत्र बुखार ज़्यादा है यार, हम्म नहीं आधा पौना घंटा लगेगा, कर ले, हेड डाउन कर ले। तो तूने दिन में क्यों नहीं बताया यार?
अभी तो ठीक हो जाएगा।
अपने आप थोड़ा ठीक होता है बुखार। हम्म। वैसे आपकी बॉडी में सारे सारे केमिकल हैं, सारा केमिकल छोड़ो, पूरा पीरियोडिक टेबल आपकी अपनी बॉडी में है, और इसको उनको इकट्ठा करके केमिकल बनाने भी आते हैं। बहुत मास्टरपीस है जो ऊपर वाले ने तुम्हें दुनिया में दे के भेजा है। अगर इसके ऊपर सारे सब कुछ डिपेंड रख देते हो ना कि यार तूने ठीक करना है बॉस, मतलब बचपन से ऐसी आदत डाल दो तो ये अपने आप संभालता है सब कुछ। लेकिन बचपन से क्योंकि हम आदत नहीं डालते हैं यहाँ पे, बुखार आ गया तो फटाफट से गोली दी, तो ये फिर भूल जाता है कि मुझे करना क्या है, फिर वो डिपेंडेंस हम गोलियों पे एक्सटर्नल केमिकल के ऊपर आ जाती है। तो अदरवाइज़ अगर, अगर हम, अ, बचपन से ही आदत डाल दें कि भाई बुखार भी तूने हील करना है, कोई और बीमारी हो गई वो भी हीलिंग करनी है तो नहीं, तो ये अपने आप मैनेज करता है सारी चीज़ों को। कहीं आपके अगर, चलो ये बातें फिर से ही पहले ये कर लेता हूँ। जैसे एक बहुत वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा, शायद पहले दिखाया हो, और उसमें ये कहा गया कि अब लाल मिर्च किसको अच्छी लगती है, सी सी होती है, ऐसी ऐसी फिरती है, लेकिन दिमाग ये जानता है कि एक लाल मिर्च अगर बंदा खा लेगा तो उसको चार संतरे खाने की ज़रूरत नहीं है। ये चार संतरे के बराबर विटामिन सी एक लाल मिर्च में मिल जाती है। दिमाग को अपनी, तुम्हारी इस बॉडी की बहुत ज़्यादा फिक्र होती है। वो जानता है कि चार संतरे नहीं खा पाएगा, अगर लेबर या तो ख़रीद नहीं पाएगा और ख़रीद लिया तो खा नहीं पाएगा। पर वो ये ये भी जानता है कि मुझे विटामिन सी की ज़रूरत है बॉस, और अगर है तो इसको वो चीज़ें उल्टी सीधी खिलाओ जो कि खा सकता है। लेकिन उल्टी सीधी क्या लाल मिर्च? अब लाल मिर्च खाने से सारे बाल खड़े होते हैं, तेज जैसी होता <laughs> तेज जैसी हो, एक चबाया तो फिर पसीने और आने लगते हैं। ये काफ़ी पेनफुल होता है। लेकिन दिमाग को पता है कि अगर ये बंदा खा लेगा तो इसकी बॉडी की, इस दिमाग पूरा ध्यान रखता है तुम्हारी बॉडी का कि इसकी बॉडी की रिक्वायरमेंट विटामिन सी की पूरी हो जाएगी। तो वो क्या करता है, जैसे तुम लाल मिर्च चबाते हो तो उस पेन को किल करने के लिए एक हार्मोन रिलीज़ करता है, और वो हार्मोन एंडोर्फिन नाम का, वो क्या करता है, उस पेन को मज़े में बदल देता है। साथ में बेटा सीसी कर रहा था, साथ में मज़ा आ गया। <laughs> नहीं नहीं, बाद में जब जब नीचे मोमो खाता था तो ऐसे कर रहा होता है, साथ में मिर्ची वाली चटनी खा के <laughs> ये ये भी करना, खा भी रहा है। अगर ऐसे कुछ हो तो क्या खाता रहता है उनको, रोज खड़ा होता है यहाँ पे तो। <laughs> है मेरे <laughs> खैर, ये जानता है कि इसको ज़िंदा रखना है तो कुछ लिमिट क्रॉस करनी पड़ेगी, और तुम्हें उन लिमिट को क्रॉस करने के लिए उकसाता भी है। उस मिर्च में जो पेनफुल होनी थी उसमें एंडोर्फिन नाम का हार्मोन रिलीज़ करके उस पेन को साथ में मज़े में, और सब बोलते हैं ऐसे ही, जो भी खाता ना ऐसी तेज तो फिर फिर मज़ा आ गया। <laughs> ये है, ये उस हार्मोन को रिलीज़ करके उस पेन को मज़े में बदल देता है। तो अगर इसके ऊपर छोड़ा हो बचपन से तब तो तुम अभी भी छोड़ सकते हो, लेकिन अभी अगर बचपन से नहीं छोड़ा इसके ऊपर तो अभी भी वो एक्सटर्नल एजेंट तुम्हें फीड करने पड़ेंगे बॉडी को। डीएस आ गया बेटा, इतना आ गया? अगर इतना आ गया तो भाई ये बना U D T plus A T D T है ना बेटा, ये बना U D T plus A T D T, यही है। Integrating both sides, integrating both sides, दोनों तरफ इंटीग्रेट करें तो आएगा आपके पास ds का integration equal to u into D T का इंटीग्रेशन बेटा plus a into T D T का। ये तो सारा वही चला जो पहले हमने किया था, किया था ना, सब कुछ वही चल रहा है, बस मुझे अब लिमिट डालनी है। टाइम की limit n minus one to n, क्योंकि एस एन निकालना ना बेटा, तो एन माइनस वन से लेके एन तक का ही डिस्टेंस हमें चाहिए, डिस्प्लेसमेंट हमें चाहिए। तो ये आएगा n minus one to n, time की लिमिट यहां भी n minus one to n, लेकिन एस की क्या आ जाएगी फिर, S n minus one to S N. बेटा किसी को पता ना चले तो बोलना है, लिमिट का फंडा किसी को समझ में ना आया हो तो जरूर बोलें जी। अगर लिमिट की कहानी समझ में आ गई तो हमारी डेरिवेशन कंप्लीट है। अब लिमिट ही डालनी है और क्या करना है, सॉल्व करना है। तो क्या हम आगे बढ़ सकते हैं जी? चलो भाई आगे बढ़ते हैं और आगे हमारे पास आ गया अब क्या, डीएस का इंटीग्रेशन एस लिखूं बेटा, डीएस का इंटीग्रेशन मैंने एस लिख दिया और लिमिट डाल दी S n minus one to S n equal to D T का इंटीग्रेशन बेटा टी आ गया, लिमिट डाल दी क्या बेटा n minus one to n. आगे भाई ए टी डी टी का integration T square by two, मैं टू बाहर निकाल लूं बेटा, n minus one to n. चलो भाई सॉल्व करें, एस की जगह अपर लिमिट एस एन और फिर एस की जगह lower limit S n minus one, है ना, यही करेंगे ना, S n minus S n minus one. Vasavi Verma लिखवा बेटा, क्या लिखूं, लिमिट डाल, क्योंकि मैं ही बोलता रहूंगा तो मुझे ये पता नहीं चलेगा कि तुम में से कितने लोग बोल पा रहे हो कि नहीं बोल पा रहे हो। हाँ वासवी, एस एस एन बेटा, एस की जगह अपर लिमिट तो सोई होती है, एस की जगह upper limit S n minus minus S n minus one, और S n minus S n minus one क्या होता है, एस एन एथ। हाँ आगे बोल वासवी, यू टी की जगह अपर लिमिट एन, बहुत बढ़िया बेटा, माइनस टी की जगह लोअर लिमिट, अच्छा आ गई तो, तो बेटा आगे प्लस प्लस आगे बोल ए बाय टू, बोल बच्चा बिल्कुल सही है, टी की जगह अपर लिमिट एन स्क्वायर, बोलना नहीं है। अपने आप, अगर आप बोल के किसी की हेल्प कर रहे हो तो आप, आपसे बड़ा दुश्मन कोई नहीं है। वो एक बारी कोई खड़ा हो जाएगा, कोई बात नहीं, उसके बाद कोशिश तो करेगा करने की। लेकिन साथ में अगर आप दोस्त बन के दुश्मन की तरह बिहेव कर रहे हो तो आपसे बड़ा दुश्मन कोई नहीं है उसका। क्योंकि आज आपने उसको बचा लिया, एग्ज़ाम में कौन बचाएगा? तुम थोड़ा बैठोगे। तो साथ वालों को बताना नहीं है किसी को, अपने आप करने दो, क्योंकि अपने आप ही करना पड़ेगा ज़िंदगी में सब कुछ। N square minus N minus one whole square, T square नहीं है? एन टी की जगह upper limit N square minus T की जगह लोअर लिमिट एन माइनस वन का होल स्क्वायर। अब इसको सॉल्व करें, ये बन गया एस एन एच, बन गया ना बच्चों? Equal to U N minus N गया, माइनस और माइनस क्या हो जाएगा? प्लस, प्लस वन बच गया अंदर, अबे बच बच गया, N minus N zero, minus अंदर गया तो माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस वन, यू बच गया बस, आगे प्लस ए बाय टू, आगे बेटा N square minus N square plus one square minus two N, यही बेटा N square minus N square गया, टू एन पॉजिटिव हो जाएगा, वन नेगेटिव हो जाएगा, टू एन माइनस वन बच गया अंदर, और आपका फॉर्मूला तैयार है। S N H is U plus A by two into two N minus one. Calculus method से हमने सारे चारों के चारों फॉर्मूले डिराइव कर लिए। यूनिफॉर्म Acceleration की कोई भी प्रॉब्लम आएगी, बैठ बस जी, यूनिफॉर्म Acceleration की कोई भी प्रॉब्लम आएगी, कैसी भी प्रॉब्लम आएगी, इन चार फॉर्मूला से बाहर आपको नहीं जाना है। इन्हीं चार फॉर्मूला के ऊपर बेस सारे की सारी प्रॉब्लम हो गई। पैरासीटामोल ही थी ना बेटा, पक्का? और और नहीं बंदा तो सोए हुआ है। <laughs> ठीक, सोए सोच, पानी पी ले बेटा थोड़ा सा, थोड़ा बॉडी ठंडी हो जाएगी थोड़ी। है घर में पी ले, पी ले, पानी से पसीना पसीना होता ना, थोड़ा ठीक फील करेगा। इसमें किसी को कोई दिक्कत हो तो बोलना बच्चों। नहीं जी, आ गया सबको? और देखिए आसपास वालों का नहीं देखना है कि आसपास वाला गर्दन हिला रहा है और तुम भी साथ साथ में हिला रहे हो, अपना देखिए। अगर आपको कुछ नहीं पता चलता तो पूछिए ज़रूर। चलें आगे।
चलो भाई, चार फॉर्मूले मैंने कर लिया। अब इस फॉर्मूले का अलजेब्रिक मेथड भी एक, जो कि कुछ स्कूल वालों को करवाया गया है, वो कैसे तुमने किया है वो भी देख लो इसी फॉर्मूले का। अलजेब्रिक मेथड, ये कैलकुलस मेथड था, तो अलजेब्रिक मेथड भी एक है और वो भी कर लीजिए। ये फ-, ये कितना आ गया डिस्टेंस एस एन, ये आ गया S N minus one, right, ये आ गया एस एन है तो S N minus S N minus one. तो क्या मैं एस एन लिखूं बेटा पहले? Distance travelled in N second S N या displacement in T equal to N second. Formula क्या था? U T plus half A T square. तो क्या मैं लिख सकता हूँ U N plus half A N square? कोई दिक्कत तो नहीं बेटा किसी को? एन सेकेंड में जो एस एन आपका था ये वाला, ये आ गया, क्योंकि इनिशियल Velocity क्या थी बेटा मैंने मानी थी यू, मैंने इनिशियल Velocity यू मानी थी, मैंने Acceleration भी इसी डायरेक्शन में मानी थी ए, ये यू आ गया और ये ए आ गया था। तो U N plus half N A N square, कोई दिक्कत बेटा इसमें? एस एन यही आएगा। एस एन माइनस वन मतलब N minus one minus one second में डिस्प्लेसमेंट, एन की जगह एन माइनस वन डाल दूँ तो बोलो जी Mehta ji S N minus one, मैं तो देखा जाएगा तू बस बोल दे एस एन माइनस वन। आ जा बेटा, यू सोच के बेटा कर सकते हो तुम सभी। देखिए ऐसा नहीं है कि हमें किसी ने ऊपर वाले ने अलग से दिमाग लगा दे के भेजा है, तुम सभी लोग ऊपर वाले के बनाए हम सभी लोग हैं, सबको दिमाग दे के भेजा है। सिर्फ होता ही है कि एक बच्चे का इंटरेस्ट किसी फील्ड में है, दूसरे का किसी और फील्ड में है, एक का एक में दिमाग तेज चल रहा है, दूसरे का दूसरे में दिमाग तेज चल रहा है। तो अपने को किसी से कम मत समझिए, पहले तो ये है, क्योंकि अगर आप समझोगे तो अपने को दबाने की कोशिश कर रहे हो, आप इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स लाने की कोशिश करोगे तो दिक्कत वाला काम है। आप किसी और फील्ड में सबसे ऊपर हो सकते हैं, यहाँ क्योंकि आप मेहनत नहीं कर रहे हो, इसमें टाइम नहीं लगा रहे हो, इसलिए आप पीछे हो। जिस दिन आप मेहनत करना शुरू करोगे औरों से आगे निकल जाओगे। तो दिमाग का यूज कर, U into N minus one, क्योंकि टाइम है N minus one, U N minus one आगे प्लस, मैंने अभी अभी बोला उधर से भी जब आवाज़ आ रही थी और इधर से भी आ रही है कि आप दोस्त, दोस्त नहीं हो सकते किसी के अगर आप उसको नीचे लगाने की कोशिश कर रहे हो, तो ये नीचे लगाने वाला काम होता है, आप दुश्मनी निभा रहे होते हो। तो इसलिए किसी को भी बताने, वो अपने आप कर सकता था, उसको पता है कि टी की जगह एन माइनस वन डालना है, तो मुझे यहाँ तक सुनाई दे रहा है यार, उसको वहाँ तक तो सुनाई दे रहा होगा।
नाक से बंदे ने माल निकाले, अब घर ले जाएगा। <laughs> थोड़ा ही थोड़ा ही निकला नहीं, ज़्यादा निकाल। थोड़ा क्यों? मज़े से निकालते भर गया? <laughs> देख, भर के जाना है बस, ऐसे नहीं मतलब खाली नहीं जाना। <laughs> पूरा भरा होना चाहिए। ठीक है बेटा? मुँह नीचे को क्या लगा बोलना एन माइनस वन का उसका हट तेरी। गंदे नाक वाला इंसान। यू टी प्लस बोलो बेटा half A into T square N minus one का होल स्क्वायर। इतना ही तो काम था यार। टी की जगह एन माइनस वन सब्स्टिट्यूट करना है। मैडम मैं तो बैठ जा। और ये आ गया इक्वेशन नंबर टू, बाद में बोलता हूँ इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लूँ। एस एन माइनस वन को थोड़ा सा सॉल्व कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे दोनों को फिर माइनस करना और मेरा आंसर आ गया। क्योंकि मेरा आंसर क्या है, S N H equal to S N minus S N minus one. S N मैंने निकाल लिया, एस एन माइनस वन को थोड़ा सा और मॉडिफाई करूँगा, है ना बेटा। ये बनेगा यू एन माइनस यू बना ना। अगले वाला बना plus A by two into N square plus one minus two N, यही बना बच्चा। ए बाय टू को अगर मैं अंदर लेके जाता हूँ, थोड़ा सा और मॉडिफाई करता हूँ, क्योंकि माइनस तो करना ही है तो आसान हो जाएगा। U N minus U plus A by two या हाफ ए एन स्क्वायर बेटा, है ना, लिखो ना, plus half A N square, bracket खोल रहा हूँ बच्चों, plus A by two minus two two cancel, minus A N plus A by two minus A N, ऐसा। चलो यहीं तक करता हूं और इसको बोलता हूं जी एस एन माइनस वन। पर मुझे तो निकालना है एस एन एथ यार, और एस एन एथ क्या होगा, S N minus S N minus, दोनों को माइनस कर दो, देख लो सेम फॉर्मूला आ रहा कि नहीं आ रहा। ये अलजेब्रिक मेथड हो गया। क्या मैं आगे चलूं बच्चों? मैं करूं माइनस करूं? तुम भी करो, खुद करो अपने आप, यहां से चिपकाया मत करो। S N th equal to S N minus S N minus one, U N minus U N गया, half A N square minus half A N square ये भी गया। जब इसको माइनस करूंगा तो सारे साइन चेंज हो जाएंगे, माइनस यू का प्लस यू हो जाएगा, माइनस ए एन का प्लस ए एन हो जाएगा, प्लस ए बाई टू का माइनस ए बाई टू। तो मेरे पास जो बचा, मुझे जो लग रहा है वो बचा यू, ठीक है बेटा, plus A N minus A by two.
थोड़ा सा और मॉडिफाई अगर इसमें करूँ तो ऐसे नहीं था आपके पास आएगा u plus two a n minus a divided by two, a भी कॉमन निकल गया, दोनों में ए है बेटा, तो u plus ए भी कॉमन निकला, नीचे टू निकला, अंदर आ गया टू एन माइनस वन। अरे यही तो था ये बेटा प्रूव करने के लिए, प्रूव्ड। हाँ बेटा ये इसमें से ए माइनस कर बेटा, अपने आप करो, U N minus U N zero, फिर ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस यू, वो प्लस यू मैंने लिख दिया। फिर half a n square minus half a n square zero, ये माइनस ए बाय टू तो हो जाएगा minus a by two, minus minus plus हो जाएगा प्लस ए एन, वही लिखा मैंने plus a n minus a by two, plus a n minus a by two. इसको दोनों को मैंने, इन दोनों को मैंने एलसीएम ले लिया, इसका क्या नीचे वन और ए टू, टू से मल्टीप्लाई किया, क्रॉस मल्टीप्लाई के लिए ऐसा बोलो two a n minus a divide by two, LCM two, two ले लिया दोनों का। फिर इसमें क्या है बेटा, ए कॉमन आ जाएगा, यहाँ भी ए है यहाँ भी है, ए बाहर निकल गया, टू नीचे से आ गया तो ए बाय टू बाहर निकल गया, अंदर क्या बचा two n minus one, a by two into two n minus one. इस तरीके से पूछ लिया करो जब आपको नहीं पता चले किस चीज़ का, फिर नहीं पता चला हो तो मैं दोबारा करके बता देता हूँ। अब आ गया, तो हमने चार फॉर्मूले डिराइव कर लिए और अब आपका काम क्या होगा, ये जो यूनिफॉर्म Acceleration की जितने भी प्रॉब्लम है आपके असाइनमेंट में आगे, ये सब इन्हीं चार फॉर्मूले से निकलेगी, इसके बाहर सोचना नहीं है कुछ नहीं। या तो एक फॉर्मूला लगेगा या दो लगेंगे या किसी में मल्टीपल में भी लगते हैं, मतलब एक पहला लगेगा दूसरा लगेगा, मतलब कई प्रॉब्लम ऐसी होंगी जिसमें एक ही फॉर्मूले सॉल्व हो जाएँगी, पहला दूसरा तीसरा चौथा। कुछ प्रॉब्लम ऐसी भी होंगी कि उसमें दो दो फॉर्मूले आपको लगाने पड़ेंगे। तो अब आपने सोचना है, और ये चार फॉर्मूले से बाहर लेकिन कोई नहीं है, अपना दिमाग ही नहीं चलाना ज़्यादा। यही चार फॉर्मूले हैं, यूनिफॉर्म Acceleration जहाँ लिखा गया प्रॉब्लम है, इन्हीं चार फॉर्मूला से निकलेगी। वो लंबी जाए और छोटी जाए तुमने करनी है, लेकिन कोशिश करनी है, नहीं आएगी मुझसे पूछनी है, क्योंकि अब अगर आप लंबे से करोगे, क्योंकि स्कूल का मेथड यही है जो आप अभी करोगे, इसके बाद जो मैं सिखाऊँगा नेक्स्ट लेक्चर में वो मेथड होगा कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए। फिर उसके बाद सेम प्रॉब्लम दोबारा करनी है, जो आपने एक पेज भरा होगा वो एक लाइन में सॉल्व हो जाएगी।
लेकिन अभी एक पेज भरना या आधा पेज भरना ज़रूरी है, ताकि आपको पता चले कि स्कूल में कैसे करना है, बोर्ड में कैसे करना है और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में कैसे करना है। क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में कोई परवाह नहीं मारता कि आपने कैसे किया, कोई मेथड नहीं पूछता, वहाँ टिक करना होता है। तो वहाँ के लिए हमारे पास शॉर्टकट आ जाएँगे और उन शॉर्टकट से हम वो एक पेज की प्रॉब्लम को एक लाइन में कर पाएँगे, एक मिनट के अंदर भी कर पाएँगे। लेकिन पहले, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों की तो दिक्कत क्या आती है, मैं अगर पहले वो सिखा देता हूँ, वो ही सीख जाते हो, स्कूल में भी वही टिक करने वाला काम कर देते हो। ये तो मैंने निकाल लिया जी, बोले ऐसे निकाला, स्कूल वाला जीरो लगा के बैठा था, बोले बेटा मैंने भी नंबर दे दिया, <clears throat> जीरो पकड़ा दिया। वो मेरे द्वारा होते फिर आके बोले जी तो जीरो दे दिया, तो जीरो देना था उसने जब मैंने बोला भी ऐसे नहीं करना स्कूल में, समझ गए? तो अब यूनिफॉर्म Acceleration की प्रॉब्लम ओपन हो चुकी है आपके लिए, और पीछे ग्राफ की प्रॉब्लम है वो भी ओपन है, ग्राफ करा चुका हूँ मैं आपको, पीछे ग्राफिकल प्रॉब्लम ही है, वो ग्राफ की भी करनी है, ये भी करनी है, खूब सारा काम है कल करने के लिए। नहीं कोई आएगी तो आप ग्रुप में डाल दिया करो, आपस में डिस्कशन करना सीखो, क्योंकि ये अब प्लस वन प्लस टू का साल ऐसा नहीं होता कि तुम बोलो मैंने कर लिया छुपा कर रखना, दूसरे को नहीं बताना। अगर आपने किसी को समझा दिया वो प्रॉब्लम हमेशा के लिए, तू तब से अब आया क्या कर रहा था बेटा, हैं हैं इसको पता था यहीं से पढ़ रहा था <laughs> तू तू पढ़ता है वहाँ जाके। <laughs> अच्छा बाकी जगह पढ़ने में दिल नहीं लगता, वहीं पे लगता है, वहीं ज़्यादा लगता है। <laughs> तो प्रद्युमन का पढ़ने में दिल वहीं लगता है जी। <laughs> हमारे पास <clears throat> अभी तो लड़के कम हैं, मॉर्निंग वाले बैच में कोई दस लोग हैं, और उनको पहले टॉयलेट में जाकर खुशबू लेनी थी, लंबा सांस लेके आते हैं, फिर आहा आप पढ़ेंगे। <laughs> आते ही आते ही मुझे पहले वो आते ही चले जाओ मुँह, नाना बोले अभी तो घर से करके आए। <laughs> और पंद्रह मिनट के बाद एक, बीस मिनट के बाद दूसरा, तीस मिनट के बाद तीसरा, सबकी लाइन लगी होती है। <clears throat> जैसे प्रत्युष राज को मतलब क्या प्रत्युष राज नहीं, प्रद्युमन को बोले मज़ा ही आता है नहीं। अब ठीक है बच्चा, थोड़ा लग रहा है क्या डाउन हुआ, क्योंकि आधा एक घंटा तो लगता है। कौन सी पैरासीटामोल कौन सी थी बेटा, क्रोसिन थी? पैरासीटामोल सिंपल, बरनोल नहीं हुए। <laughs> यार, यार इसको कोई समझाया करो, इसके मुंह पे पत्थर रखा बांध के रखा कर। <laughs> बरनोल <laughs> बरनोल खिलाना उसको क्या हुआ? बराबर। अच्छा नहीं नहीं, पैसे अलग अलग कंपनी की होती हैं।
क्या ये हो गया? अब यही फॉर्मूले आपने नाइन्थ में कैसे किए थे? ग्राफ से, ग्राफ से, वो ग्राफ भी देख लो, थोड़ा सा काम है। सेम प्रॉब्लम अगर आपको कोई बोलता है कि ग्राफ से करिए तो नाइन्थ में किया आपने पहले बेटा, याद है? काफी पुरानी गेम है इसलिए मैं रिकॉल करवाता हूं आपको कैसे किया था ग्राफ में। यहां बेटा Velocity टाइम ग्राफ था जो नाइन्थ में आपने किया था ना, इधर Velocity थी और इधर टाइम था, ये रहा टाइम। हम बोलते हैं जी यूनिफॉर्म Acceleration में क्या इक्वेशन होती है बेटा, v is equal to u plus a t। क्या मैं ऐसे भी लिख सकता हूं a t plus u? और मैंने आपको ग्राफ करवाया था y equal to m x plus c का, याद है? When x equal to 0, y equal to c, और उसके बाद वो पॉइंट आ गया जहां से पास करेगी, m पॉजिटिव है, acute angle with slope positive तो acute angle with forward direction. तो v is equal to a t plus u का ग्राफ अगर आप बनाएं तो इनिशियल Velocity u थी बेटा यहां से, और उसके बाद आपका ग्राफ जो बना था वो कुछ ऐसा बना था, ऐसा, यही था जी। यहां Velocity कितनी आ गई, u है ना बेटा, ये वाली Velocity आपकी u आ गई थी, और भाई ये वाली Velocity v हो गई बेटा। <clears throat> कुछ चाहिए थोड़ी देर और लेट रेस्ट करना कर ले, घर में वो कर लियो फिर ना, वीडियो देख लियो। तो तुम्हारे को सौ बार बोला भी मास्क डाल के आया करो, ठों ठों लगाई है औरों को भी लंबा डालेगा, तू भी मास्क लगा के लेके आया। सब लोग बिना मास्क के कल से कोई नहीं आएगा, बिना मास्क के कल से कोई ना आए। मैंने पहले भी कहा था, इस टाइम चाहे जुकाम ही है जो मर्जी है, काहे को लंबे पड़ लेना यार। चार पाँच दिन का बुखार आ रहा है, एक आध दिन का भी नहीं है, चार पाँच दिन उतरता ही नहीं है, पीछे पड़ा रहता है। बेशरम, मास्क नहीं है, स्वेटर डालो ऊपर से, मुंह नाक में बांध स्वेटर को। ये ऐसे ही आएगा बेटा, बस कीप क्वाइट नाउ। इधर देखें, इधर देखें, क्या हुआ बेटा है? तेरी तरफ को आ रहा है, अब तेरी तरफ को आ रहा है।
वो कॉपी का घसा मार बेटा, एक परे कर इसको, मार कॉपी नीचे को, बस उधर निकलने देना, फिर कॉपी फेंक ऊपर से। चलो सुनो, बस कीप क्वाइट नाउ, तुम, तुम डील करो उसके साथ। <laughs> तो यहाँ आपके पास ये जो Velocity है पूरी के पूरी है कितनी है, v, और यहाँ तक कितनी थी, u। ठीक है बच्चों, मतलब ये आपके पास कितना था, u, और बच्चा ये आपके पास क्या है, v। तो भाई ये कितना हो गया, ये v minus u। हमने vt ग्राफ ड्रॉ कर दिया और इसमें ये u था, ये v था, ये आ गया v माइनस u, और ये टाइम कितना आ गया, t बेटा, टाइम आ गया भाई t, ये वाला टाइम t आ गया। मुझे ये बताओ कि Velocity टाइम ग्राफ का स्लोप आपको क्या देता है, Acceleration देता है। मैं लिखने लगा हूँ यहाँ पे, slope of Velocity time graph gives acceleration. Slope of VT graph क्या देता है बेटा, Acceleration. स्लोप क्या होता है, टेन थीटा। तो ग्राफ से देखिए टेन थीटा क्या है, perpendicular upon base, v minus u upon t, right. तो a इक्वल टू टेन थीटा, बात नहीं होई, v minus u upon t। बहुत पढ़ेंगे राजन, तेरे पढ़ के तो फिर उठेगा नहीं बेटा, मतलब अपनी सेहत का भी बंदे को ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। <laughs> ठीक है, आऊँ है a v minus u upon t बेटा आया, तो आपके पास आ गया v minus u is equal to A T, और पहली इक्वेशन आपने डिराइव कर ली ग्राफ से, v आ गया u प्लस ए टी। क्या आ गया बेटा, v u प्लस ए टी आ गया, पहली इक्वेशन आपने डिराइव कर ली। यहाँ से आपने एक चीज और सीख ली है कि अगर आपको जरूरत पड़े t की तो t आएगा v minus u upon a। देखो t इधर आएगा, आजा बच्चा आजा, t इधर आ गया v minus u upon a। तो ये इक्वेशन ये भी बोलती है कि t के आगे कहीं जरूरत पड़े तो v minus u upon a आ जाएगा।
पहली इक्वेशन होगी बेटा। हमने बोला क्या अगर किसी बॉडी की इनिशियल Velocity u है, ठीक, और उसमें Acceleration है तो Velocity बढ़ेगी, Velocity बढ़ गई, कितनी हो गई, v हो गई। यहाँ Velocity v है और यहाँ Velocity क्या थी, u, तो ये वाला u आ गया, ये पूरा v आ गया, तो v कितना आ गया, v minus u। ये टाइम हमने t ले लिया। फिर हमने बोला slope of Velocity time graph आपको क्या देता है, Acceleration बेटा। स्लोप क्या होता है, टेन थीटा। तो मैंने बोला Acceleration होगी टेन थीटा के बराबर और टेन थीटा के आगे बेटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस इस ट्रायंगल में v minus u upon t, और यहाँ से आ गया v is equal to a plus c t। कौन सी ट्रायंगल में, ट्रायंगल मैं नाम रख लेता हूँ इसका, है ना, ट्रायंगल, चलो ओ ए बी लिखने के लिए आप लिख सकते हो कि ट्रायंगल ओ ए बी में क्या हो रहा है। बात नहीं करनी बेटा पीछे, क्या इतना आ गया। अब area under Velocity time graph क्या देगा, displacement, displacement with proper algebraic sign, और यहाँ तो प्रॉपर अल्जेब्रिक साइन पॉजिटिव भी है तो डिस्प्लेसमेंट ही देगा। और यहाँ अगर डिस्प्लेसमेंट देगा तो मैं निकालते यहाँ लिख लेता हूँ बेटा एरिया अंडर वीटी ग्राफ क्या बेटा, इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट बच्चों। तो भाई डिस्प्लेसमेंट आपके पास आ गई क्या, area of rectangle plus area of triangle, है ना बेटा। एरिया ऑफ रेक्टेंगल, आपने रेक्टेंगल का नाम लिख ले, रख लेना कुछ, प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल बेटा, यही नाम रख लो इसका, बेशक ये ओ ए बी है, इसको सी और डी रख लो, तो रेक्टेंगल का नाम रख लो और ट्रायंगल का नाम रख लो। रोहिणी ठाकुर सुबह आ गई थी, अभी तो नहीं बेटा। कनिका राघव, ये रेक्टेंगल का एरिया क्या लिखूं कनिका?
Sir, area of a rectangle is uh, length into breadth.
हम्म, तो क्या लिखूं?
U into
you into T, ये यू है और ये टी है, तो ये एरिया आ गया बेटा you into T, है ना बेटा। ट्रायंगल का एरिया कनिका,
uh, half
triangle का एरिया होता है हाफ बेस इंटू, तो देखना बेटा बेस क्या और हाइट क्या है।
uh, base will be T and the height will be uh, U V minus.
हाँ V minus U, इतनी सी बात है बस। तो बेस आपके पास आ गया, देखो हाफ बेस आपके पास आ गया टी और हाइट आपके पास आ गई v minus u, पर टी तो v minus u upon, अच्छा half a into v minus u क्या आ गया बेटा एटी, यहाँ सब्स्टिट्यूट करो, v minus u आपके पास कितना आ गया एटी के बराबर आ गया बेटा, सब्स्टिट्यूट करो v minus u को एटी सब्स्टिट्यूट करो बेटा, एस आ गया u t plus half a t square. आपने दूसरी इक्वेशन डेराइव कर ली। और स्कूल में ग्राफिकली आता है तो इसने नाम रखने पूरे है ना, मैंने बिना नाम के आगे बढ़ा दिया ना बेटा कि ये area of rectangle this and area of triangle, और साथ में लिखना है कि v minus u क्या हो गया from equation number one, v minus u eighty के बराबर है, तो हमने लिख दिया। बैठ फिर से एरिया अंडर वीटी ग्राफ अभी क्या बोला हमने, डिस्प्लेसमेंट बेटा, तो भाई area under VT graph displacement देगा ना बेटा, इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट, तो मैं डिस्प्लेसमेंट लिख रहा हूं और क्या बोल रहा हूं जी, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम, ऐसे भी तो फाइंड आउट कर सकते हैं हम एरिया। तो ट्रेपेजियम का एरिया बताएगा जी आयुष ठाकुर। बोला नहीं बेटा, किसने बोलेगा नहीं। Area of trapezium Guleria, area of trapezium
Sum of parallel. Half into sum of parallel.
Yachna,
Sir, half into parallel side.
half into
Parallel side. Sum of parallel.
sum of parallel sides into perpendicular distance between the two parallel sides. Half sum of <clears throat> लिख लें एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। कितने लोगों को नहीं पता था, ईमानदारी से हाथ खड़ा करो, कोई परेशानी नहीं बेटा, तुम्हारे जैसे सारे लॉकडाउन वाले एग्जाम्पल हो तुम लोग सारे। कितने लोगों को नहीं पता था, हाथ खड़ा करो। अबे हाथ खड़ा करो, तेरे को पता था नमूने गप मारता है। Half sum of two parallel side बेटा, half sum of two parallel sides into perpendicular distance between the two parallel sides. तो ट्रेपेजियम का area half sum of two parallel sides, ये वाली साइड कितनी है वी और ये वाली u, perpendicular distance between the two कितना है टी, तो मैं क्या लिखूं area half V plus U into T के बराबर, लेकिन टी कितना था? V minus U upon A, लेकिन टी तो भाई v minus U upon A था। तो मैं लिखता हूं जी एस इक्वल टू, बल्कि two S equal to two इधर ले आया, v plus U into T, और टी कितना था? V minus U upon A, A भी इधर ले आया मैं, क्या बना? Two A S equal to बोलो v square minus U square. हमने तीसरा फॉर्मूला भी डिराइव कर लिया। तो आज हमारे को तुम्हारे स्कूल का वाला काम करने का काम रहा कि बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए या स्कूल के एग्जामिनेशन के लिए डेरिवेशन पूछी जाती है, और फिर अगले की मर्जी होती है, बोले यार ग्राफिकल मेथड से करो, कैलकुलस मेथड से करो। यूजुअली होता है कि कैलकुलस मेथड से तुम्हें करने के लिए बोला जाता है, क्योंकि नया यही है। ग्राफिकल तो नाइन्थ में भी किया था, तो ये जो कैलकुलस मेथड है वो इम्पोर्टेंट है, उसी से आपको करना होता है। अगर कुछ ना कहा जाए तो उससे करिए, क्योंकि नई चीज़ जो आपने सीखी इस साल में प्लस वन में वो यही तो है, इंटीग्रेशन है। हाँ जा बेटा, तू भी खुशबू लेके आ, ये बंदा भी तभी फ्रेश फील करता है। <laughs> लंबी सांस लेके। <laughs> क्या खुश हो रहा है देखो। हाँ भाई, जैसे इसको स्वर्ग मिल गया। <laughs> इतना हो गया बच्चों। तो आज हमने डेरिवेशन का काम किया बेटा, कैलकुलस मेथड से और ग्राफिकल मेथड से, दोनों से कर लिया। हमारे पास यूनिफॉर्म Acceleration की सिर्फ और सिर्फ चार इक्वेशन है, और उन चार इक्वेशन के सिवा कोई और इक्वेशन नहीं लगेगी आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। इन्हीं चार इक्वेशन से सारी की सारी प्रॉब्लम सॉल्व होनी है। तेरे को क्या खुशी हो रही बेटा तब, तब से है, तब से है, बोला भी चुप रहो आराम से, पर नहीं तू भी गप्पे है गप्पे। इन्हीं चार इक्वेशन से सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होंगी। इसका मतलब ये हुआ कि इसके बाद जो यूनिफॉर्म Acceleration की है आपको ये चार इक्वेशन लगानी है, नहीं आएगी मुश्किल भी है बीच में, मेरी हेल्प लो, आपस में डिस्कशन करो। इस टाइम वो नहीं है, नाइन टेंथ वाला एटीट्यूड नहीं होना चाहिए कि यार मैंने कर लिया अब छुपा कर रखनी है बस। अगर आपने एक प्रॉब्लम कर ली और वो किसी को समझा दी, वो हमेशा के लिए प्रॉब्लम तुम्हारी हो गई।
अगर समझाने में कैपेबल हो तो समझाओ आसपास वालों को, डिस्कशन करो, कोई दूसरे ने किया वो तुम समझ सकते हो। इस टाइम क्रिटिकल टाइम है, सारी मुश्किल चीज़ें तुम्हारे सामने हैं, क्योंकि मुश्किल इसलिए भी हैं कि तुमने दो साल जो है वो मज़े मज़े में काटे हैं घर में, कोई देख नहीं रहा था क्लास, झपके ले रहे हो तो झपके भी ले रहे हो, और वैसे ही मतलब नए नए तरीके दिखे, मतलब तुम दुनिया को बेवकूफ़ बनाने के। देखो क्या खुश है। <laughs> हाँ तो आ गया। <laughs> नहीं वहीं रहना था, हैं, वहाँ भी रह सकता था। ये हो गया बेटा। अब आपको मैं ये भी बता दूँ कि motion with non motion with non uniform velocity, uniform acceleration नहीं बेटा। अब हमारे पास है motion with non uniform velocity variable acceleration. अगर variable acceleration हो तो क्या करना है? तो मेरे पास तीन ही तीन ही टाइप की प्रॉब्लम बताई थी बेटा मैंने आपको। Number one uniform velocity, acceleration zero, कोई ऑप्शन नहीं है, एस इक्वल टू यूटी के सिवा कुछ कर नहीं सकते। हो गया एक। दूसरा यूनिफॉर्म acceleration, चार फॉर्मूले, उसके बाद कुछ सोचना ही नहीं है, उन्हीं चार फॉर्मूले के अंदर तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तीसरा बस तीन ही टाइप है। Non uniform acceleration, acceleration vary कर रही है टाइम के साथ या फिर डिस्टेंस के साथ। अगर नॉन यूनिफॉर्म acceleration है, आपकी ये सारे के सारे इक्वेशन खत्म हो गई, आप किसी इक्वेशन का यूज नहीं कर सकते हो, आपके लिए पास कोई फॉर्मूला नहीं है, किसी फॉर्मूले से आप प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते जो पुराने फॉर्मूले हैं। तो फिर करना क्या होगा? जैसे मैंने ये फॉर्मूले डिराइव किया ना कैलकुलस मेथड से, वैसे ही यूनिफॉर्म acceleration के लिए नया फॉर्मूला उसी टाइम फ्रेश डिराइव करोगे। क्यों? कोई पता नहीं हमें वो क्या बोले कि acceleration एटी के बराबर, के, के थ्री टी के बराबर है, या acceleration three T square plus four plus five के बराबर है, या acceleration three T cube plus two T square के बराबर है। क्या पता उसका क्या बोले। जैसा वो बोलेगा उस टाइम, उस टाइम ही हमें वो नया फॉर्मूला, कैलकुलस मेथड देख ली ना बेटा, कैलकुलस मेथड से नया फॉर्मूला बनेगा और उस नए फॉर्मूले में वैल्यू डाल के तुम्हारे आंसर आएँगे। और बच्चे गलती क्या करते हो आप लोग? गलती ये करते हो, variable acceleration देखी नहीं और आपने ये फॉर्मूला यूज कर लिया कोई भी, और वो क्या करता है ऑप्शन में इसका आंसर दिया होता है, वो चाहता है कि तुम ये गलती करो कि फॉर्मूला तुम यूज करो। जैसे उसने दे दिया कि जी acceleration हमारे पास थ्री टी के बराबर है, ठीक, बताओ Velocity इतने टाइम के बाद क्या होगी, तो आप यही वाला फॉर्मूला लगाने लगे तो v is equal to eight U plus A T, और acceleration जाते हो थ्री टी, तो ये बन गया थ्री टी स्क्वायर, उसमें वैल्यू डालोगे तो ऑप्शन में मिलेगा वो तुम्हें। तुम खुशी खुशी बाहर भी निकल आओगे कि जी चार नंबर आ गए हमारे, बाद में चला गया कि माइनस पाँच हो गए।
तो याद रखिएगा, अगर वेरिएबल Acceleration की प्रॉब्लम है तो आपके पास कोई फॉर्मूला नहीं है, आपको नया फॉर्मूला बनाना पड़ेगा, उससे आपके आंसर आएँगे। और वो कैसे होगा? ऐसे। मोशन इन वन डायमेंशन में चला हुआ जी, variable acceleration, आपके सारे फॉर्मूले खत्म हो चुके हैं पुराने, कुछ नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपने बोला जी ए के टी के बराबर है, के टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, टेन हो सकता है, ट्वेंटी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मान लो कि Acceleration आपके पास क्या आ गया बेटा, के टी, नॉट यूनिफॉर्म नहीं है। Let acceleration is k is some constant, right, k t. जैसे जैसे टाइम बदलेगा, जैसे जैसे टाइम बदलेगा वैसे वैसे Acceleration बदलेगी, बढ़ रही है Acceleration. तेरे को भी समझ में आ गया? वाह यार, नहीं है। Acceleration के की वैल्यू टू हो सकती है बेटा, थ्री हो सकती है, ट्वेंटी हो सकती है, फिफ्टी हो सकती है, कुछ भी। तो Acceleration अगर के टी आ गया तो variable acceleration होगी, कांस्टेंट नहीं है ये। तो हम क्या बोलेंगे कि वो बोले, बोलेगा बताओ भाई Velocity तीन सेकंड के बाद कितनी है, और आप अगर इस फॉर्मूले का यूज करोगे ऑप्शन में होगा, लेकिन आपका क्वेश्चन गलत हो गया। सीधा दिमाग में बिठा लो, variable acceleration जब है तो कोई फॉर्मूला नहीं है आपके पास, आपको नया फॉर्मूला डिराइव करना है। कैसे? कैलकुलस मेथड से। ए क्या होता है? डीवी बाई डी टी, तो डीवी क्या हो जाएगा? एडीटी। लिख दूं बेटा dv is equal to ADT. Space की कमी है तो मैं यहाँ पे dv is equal to ADT लिख देता हूं। ए कितना है भाई? केटी, तो आ गया केटी dt। क्या हुआ केटी से तुम्हें कितना क्यों मतलब ये केटी है क्रिस्टा है? अच्छा अच्छा अच्छा, वो तो क्रिस्टा बोल रहा है, क्रिस्टा क्रिस्टा क्रिस ठाकुर बोले केटी है। तो डीवी आ गया बेटा एडीटी केटी dt। ठीक, क्या करेंगे? Velocity का फॉर्मूला बनाना, डीवी का भी बनाना, तो क्या करेंगे? इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। तो भाई इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स करिए, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। क्या बेटा? डीवी का integration initial velocity u, final velocity v, right? K into t dt का इंटीग्रेशन, मान लो टाइम की लिमिट है जीरो टू टी, डीवी का इंटीग्रेशन v, अबे dv ना, क्या लिखूं? सीधा लिख दूं v minus u। dv का integration v, upper limit minus lower limit, v minus u आ गया। इक्वल टू आगे क्या हो गया? k t dt का t square by two, limit डालेंगे तब भी यही आएगा। तो बेटा ये v आ गया u plus half k t square.
ये आपका नया फॉर्मूला बना। इसमें अगर आप t की वैल्यू डालोगे कि t is equal to second में Velocity निकालो जी, तब आएगा आपका आंसर। अगर इसमें डालोगे तो आंसर आएगा तो सही, लेकिन गलत होगा, क्योंकि ये हमने क्या किया था, ये वाला क्वेश्चन हमने कांस्टेंट Acceleration के लिए किया था यार, ए बाहर निकल गया था सारा का सारा। यहाँ जब हमने डिराइव किया था ना तो ए सारा बाहर था, dt का इंटीग्रेशन हुआ था सिर्फ। यहाँ तो एक के टी आ गया, एक टी और अंदर चला गया, इंटीग्रेशन ही बदल गई, फॉर्मूला ही बदल गया। अगर मैं के टी को ए भी लिखूं, यहाँ पे ए था ना बेटा के टी, अगर मैं के टी को ए लिखूं तो ये फॉर्मूला बनना u plus half A T, और यहाँ क्या था u plus A T, तो u plus A T से निकालोगे वो भी ऑप्शन में होगा, लेकिन वो गलत हो जाएगा क्योंकि आपका जो फॉर्मूला नया बना वो u plus half A T बना है। क्या मेरी बात समझे? तो तीन टाइप की प्रॉब्लम है सिर्फ आपको इसी चैप्टर में नहीं, अगले चैप्टर में भी तीन टाइप की हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन में भी, उससे अगले में भी ऐसी तीन टाइप की आएँगी। मतलब ये आपके कंसेप्ट जो है अब आगे तक तीन चार चैप्टर में चलते रहेंगे, इसलिए ध्यान से इसको समझना है। और इसके बाद जो शॉर्टकट पहले करने हैं सारी प्रॉब्लम इस कंसेप्ट से है ना, और उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर आपके शॉर्टकट्स का होगा। वो शॉर्टकट जैसे ही करवाऊँगा वैसे ही दोबारा प्रॉब्लम करनी है और देखना है कि पूरे पेज में जो हो रही थी वो दो तीन लाइन में कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, ठीक। और फिर उसके बाद ये जब शॉर्टकट आपके पास आ जाएँगे, नेक्स्ट चैप्टर जो प्रोजेक्टाइल मोशन का है वो भी आपका खत्म समझो, उसके बाद लॉज ऑफ मोशन भी खत्म समझो, क्योंकि यही कंसेप्ट आगे लगना है। वर्क पर एनर्जी में भी यही कंसेप्ट लगना है। अगर आपने ये अच्छे से मास्टर कर लिया तो दो तीन चैप्टर निकल गए तुम्हारे। तो इसलिए अब किसी ने एबसेंट नहीं होना इन, इन दो तीन आगे लेक्चर आने वाले हैं, और अच्छे समझना नहीं समझ में आएगा तो बोलना है कि मुझे पता नहीं चला। वो चिंपू तू नहीं मान रहा है, आ गया जाने वाला है। हो सकता है कि आपको Acceleration ऐसे दिया हो के एस, पहले क्या था टी के साथ वेरी कर रहा था, अब एस के साथ वेरी कर रहा है तो variable acceleration ना, और अगर variable acceleration है तो नया फॉर्मूला तो बनाना ही पड़ेगा। लेकिन कैसे बनेगा, अब क्या यूज करोगे, a equal to v into d v upon d s, क्योंकि ऐसा आ गया ना बेटा, तो डी एस वाला फॉर्मूला, Acceleration ये भी थोड़ा क्या v into d v upon d s, तो v into d v upon d s equal to k s, v d v क्या आ गया k into s d s, यही आया। तो v square by two, v d v का क्या v square by two, limit u to v, S D S का एस स्क्वायर बाय टू, क्या आ गया v square minus u square is equal to k s square, पर के एस था ये तो v square minus u square is equal to a s आया, टू ए एस नहीं आया। पहले क्या आया था टू ए एस, अब आया ए एस। ये गलतियाँ होती हैं, तो याद रखें जैसे आपको दिखे कि बस variable acceleration है तो आपको नया फॉर्मूला उस टाइम ताज़ा ताज़ा बनाना है और उस फॉर्मूले से आपके आंसर आएँगे। पुराने कोई भी फॉर्मूला आपका नहीं चलता, variable acceleration के लिए कोई फॉर्मूला है ही नहीं है।
समझ गए? तो आपके दो प्रॉब्लम तो बहुत ही आसान हो गई। Uniform velocity S equal to U T, कुछ नहीं करना। और variable acceleration में हमेशा नया फॉर्मूला बनाना ही पड़ेगा, कोई फॉर्मूला और यूज नहीं करना। बीच में कौन बचा? Uniform acceleration. चार फॉर्मूले हैं, उन्हीं से प्रॉब्लम निकलेंगी सारी की सारी, इसके सिवा कोई प्रॉब्लम नहीं है हमारे पास। ठीक, अब आपके पास जो असाइनमेंट है वो आपके लिए ओपन है, और लास्ट में इसके ग्राफिक ग्राफ के क्वेश्चन भी हैं, वो भी करने हैं, ग्राफ वाले क्वेश्चन भी करने हैं। ठीक है बच्चों, हाँ नेक्स्ट लेक्चर में फिर ये सारे के सारे बताने वाला हूँ मैं आपको कि सारे के सारे शॉर्टकट जो होंगे। ठीक है जी, प्रॉब्लम वगैरह कोई है तो आप डिस्कस अभी कर सकते हैं मेरे साथ। ऑनलाइन में कौन कौन है जी?